नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, राम राम। सभी प्यारे साथियों का उत्कर्ष के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, उत्कर्ष एप्लीकेशन की, उत्कर्ष के यूट्यूब चैनल पर आप सबका उत्कर्ष परिवार की तरफ से मैं हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। दोस्तों दोस्तों राजस्थान इतिहास कला संस्कृति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न कुछ विगत परीक्षाओं में आए हुए हैं और कुछ आगामी परीक्षाओं के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी पर अपन इस सेशन में बातचीत करने वाले हैं। तो राजस्थान इतिहास कला संस्कृति राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं, खास तौर पर जो अपने प्रशासनिक परीक्षाएं आरएस एसआई, इनके लिए वैसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में इतिहास कला संस्कृति का महत्वपूर्ण योगदान है, तो उनसे संबंधित महत्वपूर्ण बातचीत अपन करते हैं। आप सभी साथियों को एक साथ ही मेरा प्यार भरा नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राधे राधे भाई। ईश्वर संगारिया, दीपक यादव, मीनाक्षी, मोटिवेशनल किंग, सूरजलाल मीणा, रोहिणी मीणा, सबको प्रणाम, राम राम, राधे राधे। बिना समय गंवाए अपन महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी पर बात करते हैं। राजस्थान इतिहास कला संस्कृति। हाँ भाई, सबको एक साथ ही गुड मॉर्निंग स्वीकार कर लिया। राम राम, प्रणाम, राधे राधे, आशा सबको, आकाश, यश सबको राम राम भाई। आ जाओ भाई, पहला प्रश्न आरएस प्री 2021 टारगेट अपने जिस प्रकार से अर्जुन को चिड़िया की आंख दिख रही थी, अपने को आरएस का वो पेपर दिखना चाहिए। और देखते हैं, शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, गलत युग्म को चुनिएगा। एक तरफ वर्तमान शहर और प्राचीन समय में जनपदों के बारे में कुछ बातें लिखी गई है, तो आपको जो है गलत युग्म चुनना है। Find out the wrong pair, current city and district. एक तरफ वर्तमान शहर लिख रखे हैं और दूसरी तरफ आपके जनपदों से उन शहरों का संबंध उल्लेखित कर रखा है। कौन सा जोड़ा असंगत है? देखिएगा, पहले प्रश्न में देखते हैं कौन कौन इसका सही और सटीक उत्तर। सर इसके लिए भी है क्या, सुपरवाइजर के लिए भी है क्या है, उसके लिए भी है क्या? मैंने कहा राज मुख्यतः आरएस के लिए और बाकी इतिहास कला संस्कृति जहां भी आएगा, चाहे आरएस हो, एसआई हो, सेकंड ग्रेड हो, पीटीआई हो, रीट हो, पटवार हो, कांस्टेबल हो, ग्राम सेवक हो, वनपाल हो, वन रक्षक हो, पीटीटी हो, बीएसटीसी हो, कृषि सुपरवाइजर हो, पशुधन सहायक हो, जैन का पेपर हो, जूनियर अकाउंटेंट का पेपर हो, एन का पेपर हो, कोऑपरेटिव बैंक का पेपर हो, सीएचओ का पेपर हो, जहां पर भी राजस्थान इतिहास कला संस्कृति आएगा वहां पर सब जगह काम में आएगा। लेकिन यहां पर मुख्य टारगेट आरएस को लेकर है, तो देखिएगा लेवल भी अच्छा रहने वाला है। तो हाँ, यहां पर ज्यादातर डी उत्तर इसका बता रहे हैं, सीवी जनपद चित्तौड़गढ़। देखिएगा सीधा सा बता रहे हैं बेराट, बेराट विराट नगर, बिल्कुल सही है, बेराट विराट नगर आपका सही है। कुछ बी भी बता रहे हैं सीवी चित्तौड़गढ़, बिल्कुल सीवी चित्तौड़गढ़ होना चाहिए था, लेकिन मित्रों सीवी जनपद की राजधानी मध्यमिका नगरी चित्तौड़गढ़ थी, लेकिन ये जनपद पूरे मेवाड़ क्षेत्र में विस्तृत था, ये जनपद पूरे मेवाड़ क्षेत्र में विस्तृत था, इसलिए उदयपुर भी तो किसका भाग था, मेवाड़ का भाग था, तो इसलिए सीवी वाला भी ठीक उत्तर होगा। अलवर मत्स्य, मत्स्य जनपद की राजधानी भले ही विराट नगर हो, लेकिन मत्स्य जनपद का क्षेत्र अलवर तक विस्तृत था, ये बात है। अरावली क्षेत्र मालव जनपद नहीं, अरे भाई मालव जनपद, मालव की राजधानी कौन सी थी? नगर, कारकोटा नगर जिसे अपन कहते हैं टोंक। इधर प्रतापगढ़ के आसपास वाला वो क्षेत्र जो था मालव में आता था। तो where are the wrong pair, आपका यहां पर असत्य युग्म कौन सा हो जाएगा? डी। अब यहां पर कई विद्यार्थी कंफ्यूज थे उदयपुर और सीवी को लेकर, नहीं ऐसा नहीं करना था। सीवी जनपद की राजधानी हाँ मत्स्य जो है आपके मध्यमिका थी, लेकिन वो मेवाड़ क्षेत्र पूरा भाग था, मेवाड़ में उदयपुर भी आता है। तो यहां पर डी जिन्होंने उत्तर बताया है वो आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा दोस्तों। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस हूण शासक ने बाडोली कोटा में शिव मंदिर का निर्माण करवाया था? तोर, Toramana, Mihirakula, Narasimhagupta, Allata. Which Hun ruler got the Shiva temple built at Badoli Kota? Toramana, Mihirakula, Narasimhagupta या अल्लट? बहुत अच्छा प्रश्न है, देखते हैं कौन कौन जो है इसमें सही बता रहे हैं। बी सी, बिल्कुल बिल्कुल बी बता रहे हैं। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सबको। अगला प्रश्न देखिएगा, सीधा सा है भाई, किस हूण शासक ने, अरे भाई किस हूण शासक ने, नाम ही लिखा हुआ आ रहा हूण शासक, तो यहां पर फिर भी कुछ विद्यार्थी डी बता रहे हैं। डी तो हो ही नहीं सकता भाई, हूण शासक, अल्लट तो मेवाड़ शासक था जिसने हूण की राजकुमारी हरिया देवी से क्या किया था, विवाह किया था। हूण की राजकुमारी हरिया देवी से विवाह किया था, मेवाड़ में पहली बार नौकरशाही की स्थापना की थी। नरसिंह गुप्त नहीं, नरसिंह गुप्त और मिहिरकुल के बीच में युद्ध हुआ था, ये आप ठीक बता रहे हैं, गलत उत्तर होगा मिहिरकुल। उत्तर क्रमांक बी जिन्होंने भी इसका उत्तर बताया है, B is the correct answer of following question, B इसका सही और सटीक उत्तर होगा। मिहिरकुल के द्वारा कोटा में शिव मंदिरों का बताओ क्या करवाया गया था, निर्माण करवाया था, तो B is the correct answer. चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
1543 ईस्वी के लगभग रचित इस महाकाव्य में अलाउद्दीन खिलजी एवं मेवाड़ के शासक रावल रतन सिंह के मध्य युद्ध का वर्णन है। उपयुक्त किस ग्रंथ से संबंधित है? This epics composed around 1543 AD describe the war between Alauddin Khilji and Rawal Ratan Singh, the ruler of Mewar. The above description related to which text? 1543 ईस्वी में आपके अलाउद्दीन खिलजी, सॉरी 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी एवं रावल रतन सिंह के बीच में युद्ध लड़ा जाता है। उस युद्ध का वर्णन किया गया है 1543 ईस्वी में लिखे गए ग्रंथ में। देखना यहां पर कई विद्यार्थी तो इस युद्ध में ही कंफ्यूज हो जाएंगे। अलाउद्दीन खिलजी एवं रावल रतन सिंह, रावल रतन सिंह कहां के शासक थे? चित्तौड़गढ़ के शासक थे। यहां पर इन दोनों के बीच में युद्ध लड़ा गया था 26 अगस्त 1303 के दिन, 26 अगस्त 1303 ईस्वी को। इस युद्ध का वर्णन किस ग्रंथ में है जिस ग्रंथ की रचना 1543 ईस्वी में हुई थी? यहां पर देखते हैं कौन कौन ज्यादातर सी बता रहे हैं। ज्यादातर इसका उत्तर क्या बता रहे हैं? सी बता रहे हैं। एकलिंग महात्म्य, पद्मनाभ, पद्मावत या संगत रासो। ये संगत रासो है भाई, ध्यान रखना, गिरधर आसिया संगत रासो। तो कौन इसका सही और सटीक उत्तर बता रहा है? बी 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 सी। बहुत बढ़िया, जिन्होंने भी सी उत्तर इसका बताया है पद्मावत। किसने लिखा था? मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया ग्रंथ पद्मावत, जिसमें यह बात बताई गई है अलाउद्दीन खिलजी एवं रतन सिंह के बीच हुए संघर्ष का वर्णन है। और इस पद्मावत में यह भी लिखा हुआ है कि अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण रानी पद्मिनी को पाने के लिए किया था। तो यह सीधी सादी सी बात थी। चलो अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। खुमान रासो के लेखक दलपत विजय हैं। सूरज प्रकाश में मेवाड़, सूरज प्रकाश में मेवाड़ वंश का वर्णन है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक वे दो दोनों, ना तो एक वे ना ही दो। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, नीचे दिए गए स्टेटमेंट पर ध्यान पूर्वक आपको नजर डालनी है। The author of Khuman Raso is Dalpat Vijay. Suraj Prakash describe the Mewar dynasty. बताइए इसका सही और सटीक उत्तर कब होगा, कौन सा होगा? कथन एक सही है, केवल दो सही है, एक वे दो दोनों सही है, और ना तो एक और ना ही दो सही है। हाँ, इसमें ज्यादातर उत्तर सी आ रहा है। ज्यादातर का उत्तर बताओ क्या आ रहा है भाई? सी आ रहा है। तो चेक कर लेते हैं।
हाँ, केवल एक बता रहे हैं, कुछ ए बता रहे हैं, कुछ सी बता रहे हैं, रॉयल ए बता रहा है, आंसर is एक। अरे भाई सीधा सा बात है, खुमान रासो के लेखक दलपत विजय है, बिल्कुल, जिसके अनुसार मेवाड़ पर पहला आक्रमण विदेशी आक्रांता मामू ने किया था, पहला तो ठीक है। सूरज प्रकाश में मेवाड़ वंश का नहीं, सूरज प्रकाश करनीदान मेवाड़ कहां से आ जाएगा? यहां पर आपका गलत उत्तर हो जाएगा। यहां पर पूछा क्या है, सत्य कथन कौन सा है, तो फर्स्ट ओनली, केवल और केवल एक नंबर कथन जो है वो सत्य है। सूरज प्रकाश के बारे में तो अपन कई बार पढ़ चुके हैं, बताना देखे सूरज प्रकाश में किसका वर्णन है, क्योंकि इंपॉर्टेंट लगा करके सूरज प्रकाश, राजरूपक, इन ग्रंथों को जब भी पढ़ाया जाता है मैं इंपॉर्टेंट नोट लगा करके आपको अलग लिखवाता हूं। तो विकल्प क्रमांक एक यहां पर जिन्होंने बताया है उनका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है। चलो अगला प्रश्न, जिलानी माता का मंदिर किस जिले में स्थित है? Bharatpur, Sikar, Alwar, Kota. The Jilani Mata temple located in the which district is? Bharatpur, Sikar, Alwar, Kota. Jilani Mata का मंदिर राजस्थान में कहां पर है? सीधा सा अर्थ है। हाँ हाँ सर, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर के लिए मैराथन लगा दो। अरे अब चल रही है एग्रीकल्चर की क्लासें तो चल रही है ना, एग्रीकल्चर की तो क्लासें चल रही है, आपके जो सब्जेक्ट आते हैं इकोनॉमी वगैरह उनकी क्लासें चल रही है। बी सी ज्यादा बता रहे हैं, सी सी डी बता रहे हैं, C C C, okay okay A, check कर लेते हैं भाई। सीधा सा है, इससे सरल प्रश्न तो मुझे लगता नहीं आरपीएससी कभी पूछेगी। जिलानी माता मंदिर जो है कहां पर है? अलवर। जिलानी माता मंदिर जो है ये आपके किस जिले में है? बहरोड। बहरोड कहां पर है? अलवर। और अपन अच्छी तरीके से जानते हैं जब विदेशी आक्रांता, तुर्की आक्रांता, मुस्लिम आक्रांताओं के आक्रमण हुए, वहां के स्थानीय लोगों के जब धर्मांतरण हो रहे थे, तब जिलानी माता ने लोगों को धर्म की रक्षा करते हुए बचाया था। तो विकल्प C is the correct answer of following question. ठीक है, अगला प्रश्न, ये लोक देवता मांगलियों के इष्ट देवता है। जैसलमेर के राव रणकदेव से युद्ध करते हुए शहीद हुए। बापिनी गांव में प्रमुख पूजा स्थल है। उपयुक्त जानकारी किससे संबंधित है? दिस लोक देवता is the presiding deity of the Mangaliyas. Rao of Jaisalmer was martyred while fighting with Ranakdev. Bapini village Osian Jodhpur is the main ancient site. The above information is related to whom? उपयुक्त दी गई जानकारी किससे संबंधित है? क्या है? प्रश्न को भी ध्यानपूर्वक पढ़ोगे तो आप जो है इसका सही और सटीक उत्तर लिखोगे।
सर ग्रंथ पद्मावत कब लिखा गया? 1540 में लिखा गया था, 43 में इसकी रचना पूर्ण हुई थी ऐसा कहा जाता। 40 में लिखा गया था, 43 में रचना पूर्ण हुई थी, लेकिन 40 ही मानना है अपने को। परीक्षा में यह प्रश्न आया हुआ है और 1543 इसमें दिया हुआ था, आप इसमें ज्यादा चिंतित होने की जरूरत नहीं है। मेहाजी मांगलिया, क्या बात है, सी ज्यादातर बता रहे हैं भाई। हाँ, मेरा एसआई का पेपर भी अलवर में है। क्या कह रहा, जैसलमेर का पहला शाखा बारह सौ चौरानवे में नहीं, बारह सौ छियानवे में तो अलाउद्दीन खिलजी शासक बना, कैसे हो जाएगा बारह सौ चौरानवे में? पहला शाखा अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय हुआ तो बारह सौ चौरानवे नहीं होगा भाई। मेहाजी मांगलिया, ओके, यहां पर आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा Mehaji Mangalia. Option C is the correct answer, Mehaji Mangalia. ध्यान रखना, मेहाजी मांगलिया रणकदेव भाटी के सामने लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त होते हैं और बापिणी जोधपुर में प्रतिवर्ष मेहा अष्टमी अर्थात भाद्रपद कृष्ण अष्टमी, इस दिन जन्माष्टमी भी बनाते हैं। इस दिन मेहा जी का बताओ क्या बढ़ता है? मेला। और कीरड़ काबरा किस लोक देवता की प्रसिद्ध सवारी है? तो कीरड़ काबरा मेहाजी मांगलिया की प्रसिद्ध सवारी थी, ध्यान रखना। विकल्प क्रमांक आपका तीन नंबर यानी सी उत्तर जो होगा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा दोस्तों। ठीक है, अगला प्रश्न, सूची एक एवं सूची दो को सुमेलित कीजिएगा। एक तरफ लोक देवता हैं और सामने उनके प्रमुख स्थल है। तल्लीनाथ जी सांतू गांव जालोर, मल्लीनाथ जी खरनाल नागौर, तेजा जी तिलवाड़ा बाड़मेर, फत्ता जी पांचोटा गांव जालोर। कूट एक दो तीन चार, चार तीन दो एक, एक दो तीन चार, एक दो चार तीन चार तीन एक दो। सीधा साधा प्रश्न है रे, सीधा साधा क्या है भाई प्रश्न है। तो देख लो इसका उत्तर क्या है। मालानी के धनी भाई मल्लीनाथ जी। इस प्रकार के प्रश्नों में तो अगर अपन थोड़ा बहुत भी कॉमन सेंस भी लगाते हैं ना तो आसानी से इस प्रश्नों को सही और सटीक उत्तर दिया जा सकता है। तो ध्यान रखना, मल्लीनाथ जी तो मुझे पक्का पता है तिलवाड़ा बाड़मेर में है। चैत्र कृष्ण एकादशी से चैत्र शुक्ल एकादशी तक मल्लीनाथ पशु मेला भी बढ़ता है। इसका अर्थ है मल्लीनाथ जी जहां है वहां तिलवाड़ा बाड़मेर आएगा। यहां पर मैंने लिख दिया ए बी सी डी। यहां पर जो बी लिखा हुआ है यानी जो दो नंबर लिखा हुआ है, दो नंबर के आगे तीन नंबर आएगा, यानी बी के आगे तीन आएगा। बी के आगे तीन, एक तो यहां है एक यहां है, यानी बी और सी को मैंने उड़ा दिया। उत्तर या तो ए होगा या डी होगा, फिफ्टी फिफ्टी चांस है। तेजा जी तेजो जन्म्यो खरनाड़ा कोई माघ महीनारी उजड़ी चौदस, माघ शुक्ल चतुर्दशी विक्रम संवत एक हजार चौतरे खरनाल नागौर, यानी तीन, तीन का अर्थ हो गया सी, सी के आगे दो नंबर आएगा, सी के आगे दो नंबर कहां पर है, यहां पर है, तो इसका उत्तर क्रमांक अपने आप ही बताओ कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। बड़ा सरल सा प्रश्न था, इसमें मुझे लगता नहीं किसी को कोई गलती की गुंजाइश रहनी चाहिए थी।
अगला ये तो इंग्लिश में इसका ट्रांसलेट है, match the list of first and second, पहली और दूसरी सूची को सुमेलित करना था, अपन ने कर दिया, आपका उत्तर क्रमांक ए हो गया। चलो अगले प्रश्न पर आओ। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? यानी तीन गलत है और एक सही सुमेलित है। थेवा कला भीलवाड़ा, मथेरना कला बीकानेर, मीनाकारी उदयपुर, बादले Ganganagar. Which of the following is correctly matched? सही कौन सा सुमेलित है? Thewa art Bhilwara, Matherna art Bikaner, meenakari Udaipur, Badle Ganganagar. सीधा साधा प्रश्न है, कौन सा सही सुमेलित है, इसका चयन अपने को करना है। तो देखिएगा भाई, पहली बात राजस्थान में थेवा कला, थेवा कला तो भीलवाड़ा की नहीं है, ये तो गलत है। ये पिछले सब इंस्पेक्टर में भी पूछा गया था थेवा कला का संबंध कहां से है, और वर्तमान में भी महत्वपूर्ण है ये थेवा कला, प्रतापगढ़ नाथूजी सोनी जिसके जनक थे। बी उत्तर ज्यादातर बता रहे हैं, हाँ बी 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 ज्यादातर बता रहे हैं। अच्छा बादले, अरे गंगानगर नहीं, बादले क्या होते हैं? जिंक अथवा जस्ता धातु से निर्मित पानी रखने की बोतल। जैसे ये जो बोतल है ये बताओ किसकी श्रेणी में आएगी? बादला। ये जिंक धातु से बनी हुई बोतल है। जिंक या जस्ता धातु से बनी हुई पानी रखने के पात्र बादले कहलाते। बादले कहां के प्रसिद्ध है? राजस्थान में जोधपुर के। मीनाकारी उदयपुर नहीं, मीनाकारी राजस्थान में जयपुर की प्रसिद्ध है। और मथेरना कला, उस्ता कला, ये आपका बी उत्तर जो होगा बिल्कुल। आजकल तो सारे इंटेलिजेंट हो गए, सारे के सारे सही बता रहे हैं। मथेरना कला जो है बीकानेर, ये आपका बिल्कुल सही एवं सटीक उत्तर होगा। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बी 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 मीनाकारी जयपुर, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आजकल तो बड़े इंटेलिजेंट हो गए भाई, सारे के सारे सही प्रश्न आ रहे हैं। कच्छाबू, लुंगड़ा, कटकी आदि का संबंध है स्त्री परिधान, पुरुष परिधान, स्त्री आभूषण, पुरुष आभूषण। कच्छाऊ, लुंगड़ा, कटकी etc are related to women's attire, men's attire, women's jewellery, men's jewellery. बताओ किससे संबंधित है? सीधा सा प्रश्न है। हम्म बी बी, अच्छा अच्छा इसमें भी बी होगा। कच्छाऊ लुंगड़ा, कच्छाऊ ग्राम सेवक 2016, ये ग्राम सेवक 2016 में पूछा गया प्रश्न है। अगला नहीं, केवल और केवल इतना कच्छाऊ है, इतना ही दिया था। महिलाओं की वेशभूषा, पुरुषों की वेशभूषा, आदिवासी अविवाहित कन्याओं की वेशभूषा, आभूषण। तो सीधा का सीधा जो है आपका इसका उत्तर हो जाएगा कच्छऊ। ये आदिवासी महिलाओं का तंग गागरा होता है। आदिवासी महिलाओं द्वारा घुटनों तक लंबा पहना गया गागरा बताओ क्या कहलाता है? आपके कच्छऊ। लूंगड़ा ये आदिवासी महिलाओं की ओढ़नी होती है और कटकी आदिवासी अविवाहित कन्याओं की ओढ़नी को कटकी कहा जाता है, जिसे अपन इस कटकी का एक नाम आपको और भी देखने को मिल सकता है, पावली भांत की ओढ़नी। कौन से भांत की ओढ़नी? पावली भांत की ओढ़नी आदिवासी अविवाहित कन्याओं की ओढ़नी होती है। तो जिन्होंने भी ए उत्तर बताया है, महिलाओं की वेशभूषा है, यानी वुमेन्स अटायर, स्त्रियों का परिधान है, स्त्रियों की वेशभूषा है और आदिवासी स्त्रियों की ये वेशभूषा है। विकल्प A is the correct answer of following a question. बिल्कुल कच्छऊ, घुटनों तक लंबा गागरा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। सुमन कुमारी, राकेश, लोकेश, महेंद्र भाटी, सबका सही है। Ram Pratap. Next question on the screen, Ranbaja नृत्य किया जाता है भीलों द्वारा, गुर्जरों द्वारा, कामड़ जाति द्वारा, मेवों द्वारा। Ranbaja dance is performed by Bhils, Gurjars, Kamad caste, Mevs. बताओ किसके द्वारा किया जाता है? अरे हाँ भानु जला बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल हो जाएगा। केरी भांत की ओढ़नी किस जाति की है? केरी भांत, तारा भांत, ज्वारा भांत, ये सब भाई विनोद सारण आदिवासी महिलाओं की। और आदिवासियों में भी प्रॉपर जनजाति पूछ ले तो मीणा जनजाति करके आना है। भी अपने केरी भांत की ओढ़नी, ज्वारा भांत की ओढ़नी, तारा भांत की ओढ़नी, तीनों पूछ ले तो आपको आदिवासी महिलाएं करके आना है। बिल्कुल आ, ए ए यहां पर डी और ए सारे उत्तर आ रहे हैं, कुछ बी भी बता रहे हैं। Ranbaja dance is performed by, किसके द्वारा किया जाने वाला नृत्य है रे? भीलों द्वारा नहीं, भीलों के द्वारा तो मैंने आपको बता रखा है, भीलों की गौरी गेरों के युद्ध में रम पीकर द्विचक्री घूमी, यानी भीलों की गौरी गेरों के युद्ध में रम पीकर के द्विचक्री घूमी, तो वहां पर वो सारे नृत्य हो जाएंगे। गुर्जरों द्वारा नहीं, कामड़ जाति द्वारा, मेव जाति के द्वारा। यहां पर आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। मेवात क्षेत्र में आयोजित होने वाला नृत्य, मेवात क्षेत्र में रतवई एक नृत्य है, रतवई एक नृत्य है, रणबाजा एक नृत्य है, खारी। ये सारे के सारे मेवात क्षेत्र में मेव जाति के, एक बम नृत्य वो भी मेवात में होता है। तो ऑप्शन डी जिन्होंने बताया है उनको सही और सटीक उत्तर होगा। Next question on the screen, गलत युग्म को चुनिए। एक तरफ जूनागढ़ बीकानेर, भटनेर का किला Shri Ganganagar, Achalgarh Sirohi, Shergarh Baran. Select the wrong pair. Junagadh palace Bikaner, Bharatpur Bhatner fort Shri Ganganagar, Achalgarh Sirohi, Shergarh Baran. बड़ा सरल सा प्रश्न है, बड़ा आपको लड्डू खिला रही आरपीएससी, आपको क्या खिला रही है? लड्डू खिला रही है। फटाफट बताओ। हम्म क्या बात है Suresh Meghwal, B B B B B ज्यादातर सर इसमें भी आएगा क्या सर, एग्रीकल्चर में भी आएगा क्या, रीट में भी आएगा क्या, एसआई में भी आएगा क्या? मैं आपको बता तो चुका हूं भाई, फिर बता रहा हूं कि टारगेट आरएस लेवल का पेपर है। अब सभी परीक्षाओं में इतिहास कला संस्कृति आती है, इसलिए RS, SI, second grade, PTI, REET, पटवार, कांस्टेबल, ग्राम सेवक, वनपाल, वन रक्षक, पशुधन सहायक, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर, सब जितनी भी पीटीटी, बीएसटीसी, जो भी एग्जाम है राजस्थान में जहां पर राजस्थान इतिहास कला संस्कृति आती है वो सब में आएगा। देखो यहां पर तो जूनागढ़ बीकानेर बिल्कुल सही है, भटनेर का किला गंगानगर गलत हो गया। भटनेर, अरे भटनेर का ही वर्तमान नाम बताओ कौन सा गढ़ है? हनुमानगढ़। याद करो भटनेर के शासक जाबता खां भट्टी, जाबता खां भट्टी को बीकानेर के शासक सूरत सिंह ने मंगलवार के दिन पराजित किया था। और आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, बालाजी यानी हनुमान जी, हनुमान जी यानी कौन सा गढ़ है? हनुमानगढ़। मंगलवार के दिन जीत करके इसका नाम हनुमानगढ़ कर दिया। और राजस्थान का सबसे प्राचीन किला कौन सा है? भटनेर का किला गग्गर नदी के किनारे स्थित है। वास्तुकार अभी तक कभी नहीं पूछा गया है। भटनेर दुर्ग का वास्तुकार कौन था? केकैया था। राजस्थान का सबसे प्राचीन किला और सबसे ज्यादा विदेशी आक्रमण भी इसी पर होते थे। तो यहां पर भी उत्तर जिन्होंने बताया उनका सही है। अचलगढ़ सिरोही, शेरगढ़ बारह, बिल्कुल सही है, शेरगढ़ बारह। नेक्स्ट, मेसा पठार पर स्थित यह दुर्ग जिसके अंतर्गत समदीश्वर मंदिर एवं कुंभ स्वामी मंदिर स्थित है, निम्नलिखित में से इस दुर्ग का संबंध है? Kumbhalgarh, Chittorgarh, Mehrangarh, Junagadh. This fort situated on the Mesa plateau has Samdishwar temple and Kumbh Shyam temple situated in it. Which of the following fort is this? बताओ उपरोक्त में से कौन सा वह किला है जो मैसा के पठार पर स्थित है, जिसके अंदर एक तो कुंभ स्वामी का मंदिर बना हुआ, सॉरी कुंभ श्याम का मंदिर बना हुआ है और समदीश्वर मंदिर भी स्थित है। कुंभलगढ़ है, चित्तौड़गढ़ है, मेहरानगढ़ है या जूनागढ़ है? देखते हैं कौन कौन इसका सही और सटीक उत्तर होगा। हाँ, चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ बहुत बहुत सौ प्रतिशत बी होगा, सौ प्रतिशत, इतनी गारंटी, क्या बात है भाई। सी सी सी, कुछ भी बता रहे हैं, कुछ सी। देखो जूनागढ़ ये तो होगा नहीं, जमीन का जेवर जूनागढ़ बीकानेर में, ये तो धानवन समतल सतह पर बना हुआ दुर्ग है।
मेहरानगढ़ ये भी होगा नहीं, चिड़िया टुक पहाड़ी पर निर्मित है। चिड़िया टुक पहाड़ी जिसे अपन पंचायतिया पहाड़ी भी कहते थे, लेकिन चिड़िया नाथ जी के द्वारा यहां पर तपस्या करने के कारण चिड़िया टुक पहाड़ी कहलाई। कुंभलगढ़ नहीं, कुंभलगढ़ दुर्ग तो जरगा पहाड़ी पर स्थित है। कौन सी पहाड़ी पर स्थित है? जरगा पहाड़ी पर स्थित है। यहां पर सही और सटीक उत्तर होगा चित्तौड़गढ़ दुर्ग। चित्तौड़गढ़ दुर्ग मैसा के पठार पर स्थित दुर्ग है। और चित्तौड़गढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया, यह पिछले सेकंड ग्रेड में आरपीएससी ने पूछा था। उसने चित्रांग मौर्य और चित्रांगद मौर्य दोनों विकल्प में दिए थे। चित्रांग गलत है, चित्रांगद मौर्य बताओ क्या है, सही है। ये आपका गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सबे गढ़ैया। तो आपका ऑप्शन क्रमांक बी जो होगा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? हवा महल में कुल सात मंदिर है। हवा महल यूनेस्को का एक विरासत स्थल है। हवा महल का निर्माण सवाई माधो सिंह द्वितीय द्वारा करवाया गया। इनमें से कोई नहीं। Which of the following statement is true? Hawa Mahal has a total of seven temples. Hawa Mahal is a UNESCO heritage site. Hawa Mahal was built by Sawai Madho Singh द्वितीय। None of these. निम्नलिखित में से हवा महल के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true? अरे भाई, हवा महल के बारे में सीधी सी जानकारी दी जा रही है, कौन सा कथन आपका सत्य है ये अपने को देखना है। सत्य कथन देखो, चेक कर लेते हैं फटाफट, आप भी बता दो फिर मैं बता देता हूं हवा महल के बारे में मोटी मोटी जानकारी आपको। हवा महल कहां पर है, क्या है क्या नहीं है, कौन कौन से मंदिर हैं, है तो कितने हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच मंदिर है, सात नहीं है, यानी पहला तो काट दिया मैंने, पहला तो काट दिया। हवा महल यूनेस्को का एक विश्व विरासत स्थल है। किसने कहा विश्व विरासत स्थल है? ये भी नहीं है। कौन सा कथन सत्य है? ये भी नहीं है। हवा महल का निर्माण, हवा महल का निर्माण ज्यादातर बी क्यों बता रहे रे, बी कहां है? हवा महल का निर्माण सवाई माधो सिंह द्वितीय द्वारा करवाया गया। हवा महल का निर्माण सवाई माधो सिंह द्वितीय के द्वारा करवाया गया, तो यहां पर नहीं करवाया गया, किसके द्वारा करवाया गया? सवाई प्रताप सिंह के द्वारा हवा महल का क्या करवाया गया था? निर्माण करवाया गया था। यह भी आपका ठीक है, सवाई प्रताप सिंह के द्वारा करवाया गया था। तो इसमें सीधा सा बात है, हवा महल कितने मंजिला हो गया भाई आपका? पांच मंजिला हो गया। शराबी पौवा, कौन सा पौवा? शराबी पौवा। शरद मंदिर, रतन मंदिर, विचित्र मंदिर, पौवा यानी आपका हो जाएगा शरद मंदिर, शरद मंदिर, रतन मंदिर, विचित्र मंदिर, प्रकाश मंदिर, और आपका ऊपर वाला हो जाएगा हवा मंदिर। टोटल कितना मंजिला हो जाएगा? पांच मंजिला हो जाएगा। तो डी इसका जिन्होंने भी बताया है इनमें से कोई नहीं, उन सब का उत्तर बिल्कुल सही और सटीक है। हाँ, नन ऑफ दीज. इतनी देर तो बी बता रहे थे, अब आपका हो जाएगा नन ऑफ दीज. विकल्प D is the correct answer of following a question. हाँ, 1983 में इसे म्यूजियम जरूर बनाया गया था, इसे संग्रहालय जरूर बनाया गया था दोस्तों। नेक्स्ट देखिएगा अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कालीबंगा श्री गंगानगर, आहाड़ Udaipur, Sunari Jhunjhunu, Ganeshwar Sikar. Which of the following pairs is not correct? Kalibangan Shri Ganganagar, Ahar Udaipur, Sunari Jhunjhunu, Ganeshwar Sikar. कौन सा जोड़ा सत्य नहीं है? हवा महल सवाई माधो सिंह ने बनाया था गुरुजी। अरे नहीं बनाया रे भाई, 1799 में सवाई प्रताप सिंह ने बनाया था। और सवाई प्रताप सिंह के द्वारा बनाए गए इस महल में कुल नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। वास्तुकार थे लालचंद उस्ता। वास्तुकार का नाम क्या था? Lalchand Usta. Which of the following pair is not correct? कौन सा जोड़ा सही नहीं है? गणेश्वर कांतनी नदी के किनारे, नीम का थाना सीकर, ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी किसे कहा जाता? गणेश्वर। सुनारी झुंझुनू बिल्कुल करेक्ट है। आहाड़ स्थानीय भाषा में धूलकोट कहते, ताम्रवती नगरी कहते, अघाटपुर कहते, अघाट दुर्ग कहते। ये तो आपके यहां पर उदयपुर में। कालीबंगा श्री गंगानगर गलत। गग्गर नदी के किनारे हनुमानगढ़ में स्थित है कालीबंगा। शाब्दिक अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियां, जिसका उत्खनन एवं खोज करता अमलानंद घोष 1952। और इस पुरातात्विक स्थल को डॉक्टर दशरथ शर्मा ने the third capital of Sindhu घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता की तीसरी राजधानी, कॉलेज लेक्चरर में आया था। डॉक्टर दशरथ शर्मा ने किसे कहा है? तो कालीबंगा को कहा है। यहां पर आपका उत्तर क्रमांक जिन्होंने भी ए बताया है उन सब का उत्तर बिल्कुल सही है। Kalibangan where are not located in Ganganagar, is also located in Hanumangarh district, आपके हनुमानगढ़ में स्थित होगा। नेक्स्ट देखिएगा, सत्तरवीं शताब्दी की रचना राज प्रशस्ति महाकाव्य के रचयिता है। वो is the author of the seventh century epic Raj Prashasti. Ranchhod Bhatt, Jagdish Bhatt, Durga Ada नहीं, ये दुर्सा आडा है भाई, दुर्गा आडा नहीं, ये क्या है? दुर्सा आडा, दुर्सा आडा, गिरधर आसिया। बताइए कौन है रचयिता? वो is the author of the seventh century epic Raj Prashasti, Asia की सबसे बड़ी प्रशस्ति है। रणछोड़ भट्ट, जगदीश भट्ट, दुर्गा दुर्सा आडा, गिरधारी आसिया। कौन इसका सही और सटीक उत्तर होगा? चेक कर लेते हैं। हाँ, बी रणछोड़ भट्ट। रणछोड़ भट्ट, क्या बात है। सुषमा जादौन, अनीता चौधरी ए बता रही है, सुरेश भादु, रणछोड़ भट्ट। आजकल तो बहुत ही अच्छी तरीके से सारे के सारे देखो, सीधा सा उत्तर है रणछोड़ भट्ट तेलंग। पूरा नाम क्या था? रणछोड़ भट्ट तेलंग के द्वारा इस प्रशस्ति की क्या की जाती है? रचना की जाती है। राजसमंद झील के किनारे ये राज प्रशस्ति है, एशिया की सबसे बड़ी प्रशस्ति है, संस्कृत भाषा में लिखी गई है, राज सिंह जी के द्वारा लिखाई गई थी। बप्पा रावल से राज सिंह तक का इतिहास वर्णित है, काली शिलाओं पर यह प्रशस्ति अंकित है। तो आपका उत्तर क्रमांक ए। दुरसा आडा कौन सा लिखा था? विरुद्ध छत्री। दुरसा आडा ने विरुद्ध छत्री। और गिरधर आसिया संगत रासो, गिरधर आसिया ने कौन सा लिखा था? संगत रासो। तो रणछोड़ भट्ट यहां पर ठीक उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, सूची एक एवं सूची दो को सुमेलित कीजिएगा। कर्णीदान, अजीतोदय, दौलत विजय, कानड़दे प्रबंध, पद्मनाभ, खुमान रासो और आपके जगजीवन भट्ट, सूरज प्रकाश। सीधा सा प्रश्न है, कूट एक व दो तीन व चार को मिलान करना है। इसे इंग्लिश में भी आप पढ़ सकते हो, match the list first and list second. Karnidan, Ajitodaya, Dalpat Vijay, तो ये एक ही है, आगे इंग्लिश ट्रांसलेट है। सूची एक एवं सूची दो का मिलान। इस प्रकार के प्रश्न तो जब भी आपको परीक्षा में दिखे आप मान करके चलिए, आपको मान करके चलना है कि एग्जामिनर आपको फ्री का नंबर देना चाह रहा है, एग्जामिनर आपको फ्री का नंबर देना चाह रहा है। कैसे गुरुजी फ्री का नंबर कोई देता है क्या? देता है। A B C D, A B C D एक तरफ लिख लिया। अब इसमें से जो आपको आता है वो आप बता दो। पद्मनाभ कल आया था Rajasthan police sub inspector PSI के पेपर में, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में आया था और आगे भी आएगा। पद्मनाभ कानड़दे प्रबंध, यानी जहां पर तीन नंबर लिखा हुआ है, तीन यानी सी लिखा हुआ है, उसके आगे दो आएगा। तीन नंबर ढूंढो, उसके आगे दो नंबर ढूंढो, यहां पर है, यहां पर नहीं है, यहां पर नहीं है, उड़ा दो, यहां पर है। इतना पक्का पता लग गया कि उत्तर या तो ए होगा और या उत्तर डी होगा। अब फिफ्टी फिफ्टी चांस है, कर दें अकड़म बकड़म बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरा सौ, नहीं, ऐसा नहीं करना है मित्रों, ध्यान रखना है। अगला बिंदु अपने को अभी अभी बताया था खुमान रासो दलपत विजय, यानी बी के आगे तीन आएगा, बी के आगे या तो एक है, इसको उड़ा दो, फिर बचा क्या, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। आपका उत्तर क्रमांक ए जो होगा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा पद्मनाभ। अब तो आप भी मिला दोगे करणीदान सूरज प्रकाश, अजीतोदय जगजीवन भट्ट, यानी चार तीन दो एक, ऑप्शन क्रमांक ए आपका यहां पर बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। नेक्स्ट, हमीर रासो एवं हमीर काव्य के रचनाकार कौन है? हमीर रासो एवं हमीर काव्य के रचनाकार, महाकाव्य नहीं, हमीर काव्य के रचनाकार कौन है? Who is the author of Hamir Raso and Hamir Kavya? Hamir महाकाव्य नहीं पूछा है, पहले ही बता रहा हूं, हमीर महाकाव्य नहीं पूछा है। हमीर रासो एवं हमीर काव्य के रचनाकार कौन है? यहां पर अगर हमीर काव्य से आप देखो, हमीर महाकाव्य पूछ लेता तो अपन बता देते। हमीर महाकाव्य मैंने कहा था महा यानी बड़ा, बड़ा यानी सूरज, सूरज यानी सूरी, यानी नयन चंद्र सूरी। हमीर महाकाव्य पूछ लेता तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, नयन चंद्र सूरी। लेकिन हमीर रासो और हमीर काव्य पूछा है। वो is the author of Hamir Raso. Shyamaldas, Chandra Singh, Sarangdhar और नयन मुख। देखते हैं कौन कौन इसका सही उत्तर बता रहा है। हमीर रासो, हरे हमीर रासो का पूछ रहे हैं श्यामलदास, गलत उत्तर हो जाएगा। हम्म, सारंगधर, क्या बात है, सारंगधर, सारंगधर, ठीक है। श्यामलदास ग्रंथ वीर विनोद, बताओ ग्रंथ कौन सा लिखा था? वीर विनोद, वीर विनोद श्यामलदास ददवाड़िया कवि राजा, मेवाड़ महाराणा सते, मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह के दरबार में। चंद्र सिंह बिरकाली नहीं, चंद्र सिंह, इन्होंने कविता लिखी थी बादली, जो आधुनिक राजस्थान की प्रथम काव्य कृति मानी जाती है। नयन मुख नहीं, सारंगधर। एक बात यहां पर और भी ध्यान रख लेना, हमीर रासो ग्रंथ दो बार लिखा गया था, जोधराज ने भी लिखा था और सारंगधर ने भी लिखा था। विकल्प C is the correct answer of following a question. Next question on the screen. Pratihara वंश की मंडोर शाखा के शासक ने अपनी राजधानी मंडोर से मेड़ता स्थानांतरित की थी। राजा भोज, महिपाल, नागभट प्रथम, Mahendrapal. Which ruler of Mandore branch of Pratihara dynasty shifted his capital from Mandore to Merta? वह गुर्जर प्रतिहार शासक जिन्होंने अपनी राजधानी को मेड़ मंडोर से मेड़ता स्थापित की थी, वो गुर्जर प्रतिहार शासक कौन है? सीधी सी स्थापना है, सीधा सा प्रश्न है, मुझे लगता नहीं है इस प्रश्न में किसी को कोई ज्यादा दिक्कत वाली जो है दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। सी बता रहे हैं ज्यादातर। हम्म, हाँ प्रणाम, मेड़ता से स्वीकार कर लिया भाई आपका। नागभट प्रथम, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। देखो गुर्जर प्रतिहारों की मुणहोत नैणसी ने कुल कितनी शाखाओं का वर्णन किया है बताना दके। मुणहोत नैणसी ने गुर्जर प्रतिहारों की जो है कितनी शाखाओं का वर्णन किया है, उनमें से सबसे प्राचीन शाखा मानी गई है प्रतिहारों की मंडोर। प्रतिहारों की सबसे प्राचीन शाखा कौन सी मानी गई है? मंडोर। और मंडोर बताओ कहां पर है? जोधपुर में, हरिश्चंद्र के काल से। लेकिन इस मंडोर से गुर्जर प्रतिहारों की शाखा मेड़ता गई थी और मेड़ता राजधानी बनने के बाद मेड़ता से एक जालोर भीनमाल, जालोर में भीनमाल भी गई थी। ये था नागभट प्रथम, जिन्हें नारायण भी कहते हैं, नागावलोक दरबार भी कहते हैं। 730 से 760 ईस्वी के बीच इन्होंने शासन किया था। Option C is the correct answer of following question. उत्तर क्रमांक सी यहां पर आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। योगेंद्र सिंह धाकड़ कह रहा सौ प्रतिशत सी, बहुत ही बढ़िया। हाँ 26 बहुत बढ़िया, चार चार चार, ठीक है। अगला प्रश्न, किस संप्रदाय के अनुयायियों ने जीव कल्याण एवं पर्यावरण रक्षा अपने प्राण न्योछावर किए थे? ये प्रश्न भी जेल वार्डन में पूछा जा चुका है। हालांकि वैसे राजस्थान में सभी संप्रदाय के लोग पर्यावरण के प्रति प्रेमी, लेकिन सबसे ज्यादा पूछा है यहां पर। The followers of the which sects sacrificed their lives for welfare of the nature and protecting the environment. बताइएगा वह संप्रदाय जिन्होंने जीव कल्याण और पर्यावरण रक्षार्थ अपने प्राण न्योछावर किए, रामसनई संप्रदाय, विश्नोई संप्रदाय, जसनाती संप्रदाय या गुदड़ संप्रदाय। The followers of the which sect sacrificed their lives और welfare the nature and the protecting the environment. Protesting the environment. फटाफट से बताओ, प्रोटेस्ट करते हुए किन्होंने अपने प्राणों का त्याग किया है? बी विश्नोई संप्रदाय, बिल्कुल। पर्यावरण प्रति, पर्यावरण के प्रति सबसे जो ज्यादा रक्षार्थ भाव से पर्यावरण के प्रति जो जागरूक है, जागरूकता चलाते हैं विश्नोई संप्रदाय। Bishnoi sects are established 1485। Bishnoi संप्रदाय की स्थापना बताओ कब हुई थी? विश्नोई संप्रदाय की स्थापना ये हुई थी आपके 1485 में। गुरुजी यानी जाम्बोजी थे हो मारा गुरुजी, जाम्बोजी के द्वारा स्थापना की गई थी। और first environment scientist of in world, विश्व के प्रथम पर्यावरण वैज्ञानिक गुरुजी को कहते हैं, जाम्बोजी को कहते हैं, क्योंकि पर्यावरण के प्रति अगर पूरे विश्व में अगर पहली बार किसी ने अलग जगह थी तो वो थे अपने जाम्बोजी। विकल्प B is the correct answer of following question. कई बलिदान आज भी इतिहास में गवाह हैं। अमृता देवी विश्नोई व रामो विश्नोई का बलिदान है मित्रों, कर्मा गोरा का बलिदान है, विंचोजी का बलिदान है, जो इतिहास में गवाह है कि पर्यावरण की रक्षा के लिए विश्नोई संप्रदाय हमेशा से अग्रणी रहा है। विकल्प B is the correct answer of following question. Next question on the screen, the main site of the Dawoodi Bohra sects in Rajasthan is. Rajasthan में दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख स्थल है ओसिया, जोधपुर, भीनमाल, जालोर, गलियाकोट, डूंगरपुर, आमेर, जयपुर। राजस्थान में दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख स्थल है। The main site of Dawoodi Bohra sects in Rajasthan is Osian, Bhinmal, Galiakot या आमेर। फटाफट से बता दीजिए इसका उत्तर क्या होगा।
हाँ, बी सी सी, बीसवें में सी, बहुत ही बढ़िया। बी बी सी, गलिया गलिया, ठीक है भाई, चेक कर लेते हैं। यहां पर ओसिया जोधपुर नहीं, ओसिया जोधपुर सचियाई माता का मंदिर ओसवाल जाति की क्या है, कुल देवी है। भीनमाल जालोर नहीं, गलियाकोट नहीं, आमेर जयपुर, यहां पर गलियाकोट आपका सही और सटीक उत्तर होगा। Galiakot were placed in Dungarpur district, also famous. और ये प्रसिद्ध क्यों है? रमकड़ा उद्योग। बताओ कौन सा उद्योग? रमकड़ा उद्योग के लिए भी प्रसिद्ध है आपका गलियाकोट, जहां सोप स्टोन को तराश करके खिलौने भी बनाए जाते। तो राजस्थान में दाऊदी बोरा संप्रदाय का प्रमुख केंद्र होगा आपका गलियाकोट डूंगरपुर, जहां पर पीर फखरुद्दीन की मजार पर दाऊदी बोरा संप्रदाय का क्या बरता है, उर्स भी बरता है। Next question on the screen, identified the wrong pair. Someshwar temple Barmer, Jagdish temple Udaipur, temple of Muni Subratnath मंदिर केशवराय पाटन, महामंदिर बीकानेर। बताइए असत्य युग्म आपका कौन सा है? रमकड़ा, कांडों की होली, बिल्कुल कंडों की होली। सोम माही जाखम त्रिवेणी संगम, क्या बात है। त्रिवेणी संगम पर माघ पूर्णिमा को आदिवासियों का मेला बरता है। नवाटापरा गांव डूंगरपुर में तीनों नदियों का क्या होता है, संगम। बताइएगा, identify the wrong pair. Someshwar मंदिर बाड़मेर, जगदीश मंदिर उदयपुर, मुनि सुब्रतनाथ का मंदिर केशवराय पाटन बूंदी, महामंदिर बीकानेर। कोई भी बता देगा, सरल सा प्रश्न, बिल्कुल सरल सा प्रश्न है। इसमें सोमेश्वर मंदिर बाड़मेर, हाथमा गांव बाड़मेर, देखो किराड़ू मंदिर बने हुए हैं हाथमा गांव में, पांच मंदिरों का समूह है। किराड़ू मंदिर जिन्हें अपन कहते हैं, राजस्थान का खजुराहो कहते हैं, वहां पर सबसे प्रमुख जो मंदिर है वो सोमेश्वर मंदिर है। जगदीश मंदिर ये आपका उदयपुर में है, जिसे स्वप्नों में बना मंदिर भी अपन कहते हैं। मुनि सुब्रतनाथ का मंदिर केशवराय पाटन में है, महामंदिर बीकानेर में नहीं है। महामंदिर आपके राजस्थान में जोधपुर में है भाई। महामंदिर राजस्थान में कहां पर है? जोधपुर में है, जिसे 80 या 84 खंभों का मंदिर भी कहते हैं, जिसका निर्माण किसने करवाया था? मान सिंह राठौड़ ने करवाया था। और नाथ संप्रदाय का अगर आपसे पूछ ले कि प्रमुख मंदिर कौन सा है, तो नाथ संप्रदाय की जो प्रधान पीठ है वो आपकी कौन सी है? महामंदिर। तो यहां पर असत्य युग्म पूछा है, आइडेंटिफाई द रॉन्ग पेयर. असत्य युग्म आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी जो है ये असत्य हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा दोस्तों।
Next question on the screen, Sanskrit के प्रख्यात कवि का जन्म भीनमाल जालोर में तथा शिशुपाल वध ग्रंथ की रचना की थी। दुरसा आडा, कवि माघ, कवि भर्तृहरि, कवि Varnekar. The eminent poets of Sanskrit, space दे रखा है, was born in Bhinmal Jalore and compose the book Shishupal Vadh, यानी वह व्यक्ति जिनका जन्म भीनमाल जालोर में हुआ था और शिशुपाल वध जैसी प्रसिद्ध रचना की उन्होंने रचना की थी। यहां पर दुरसा आडा ये भी जालोर से संबंधित है, लेकिन इन्होंने रचना नहीं की थी, इन्होंने विरुद्ध छत्री, किरतार बावनी ऐसे ग्रंथों की रचना की थी। कवि भरतहरि नहीं, उज्जैन के राजा थे ये। सर इसका अलवर कर्म स्थली है इनकी, जहां पर प्रतिवर्ष भाद्रपद शुक्ल सप्तमी अष्टमी को मेला भी भरता है, जिसे मत्स्य का कुंभ कहते हैं। कवि वार्णेकर नहीं, कवि माघ इसका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। ऑप्शन क्रमांक आपका बी ठीक उत्तर होगा। और कवि माघ को ध्यान रखिएगा, राजस्थान का वाल्मीकि कहा जाता। राजस्थान का वाल्मीकि किसे कहते? तो राजस्थान का वाल्मीकि भी बताओ किसे कहते हैं? कवि माघ को कहते हैं, ये भी ध्यान रखना। भीनमाल जालोर से और शिशुपाल वध इनकी प्रमुख रचना थी। ऑप्शन बी जो होगा यहां पर आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। नेक्स्ट, पाषाणकालीन सभ्यता से भारत के पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। बताइएगा, Ahar, Gilund, Kalibangan, Bagor. The earliest evidence of animals husbandry of India has been found from the stone age civilization from. बताइएगा वह पुरातात्विक स्थल कौन सा है जहां से पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्यों के अवशेष मिले गए हैं। The earliest evidence of animal husbandry of India has been found from the stone age civilization from. कौन सी सिविलाइजेशन से, कौन सी सभ्यता से आपको पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं? फटाफट बताओ भाई। B B B sir REET के लिए कब क्लास लेंगे? अरे अभी ऐसा कुछ नहीं है, अभी जब जो जो क्लासें होगी आपको बता देंगे। लाइव क्लास, मैराथन क्लास सबकी चल रही है। एग्रीकल्चर में एग्रीकल्चर की लगी थी, अभी लग भी रही होगी। बी बी बिल्कुल, जिन्होंने भी आहाड़, अरे आड़ से नहीं मिले भाई, आड़ से गोरे वे कोठे, गोरे वे कोठे करते अनाज रखने के बड़े मृदभांड प्राप्त हुए हैं, जिन्हें अपन गोरे वे कोठे कहते हैं, वो आहाड़ से खोजे गए। गिलुंड राजसमंद नहीं, कालीबंगा नहीं, कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य, भूकंप के साक्ष्य, शल्य चिकित्सा के प्रमाण, काष्ठ से निर्मित नालियां, चैम्सफोर्ड पद्धति, ऑक्सफोर्ड पद्धति, ग्रिड पद्धति, जाल पद्धति या समकोण पर काटती हुई सड़कें, ऐसे अवशेष मिले हैं। बागोर बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा आपका बागोर। बागोर इसका सही उत्तर होगा। बागोर बताओ कहां पर है? भीलवाड़ा कोठारी नदी के तट पर। 1967 टू 1969 वीएन मिश्र, वीरेंद्रनाथ मिश्र के द्वारा इसका उत्खनन किया गया और पशुपालन के सबसे प्राचीन कालीन, ये मध्य पाषाण कालीन पुरातात्विक स्थल है, ध्यान रखना। बागोर मध्यकालीन पाषाण काल, मध्यकाल या मध्यकालीन पाषाण काल का है, मध्यकालीन पाषाण काल का पुरातात्विक स्थल है आपके बागोर हो गया, तिलवाड़ा बाड़मेर हो गया, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, भोगीलाल पांड्या किस रियासत के प्रजामंडल से संबद्ध रहे हैं? Alwar, Dungarpur, Jaipur, Ajmer. Bhogilal Pandya was associated with the Prajamandal of which princely state? सीधा सा प्रश्न है, अलवर, डूंगरपुर, जयपुर, अजमेर। मुझे लगता नहीं इस पर कोई ज्यादा समय गंवाने की जरूरत है। कुंवर साहब हुक्म, राजस्थान को वाल्मीकि हरि सिंह सांखला को कहते हैं क्या? आ, कलयुग का वाल्मीकि कहते हैं भाई कुंवर शाह, कुंवर शाह हुक्म कलयुग का वाल्मीकि कहते हैं हरि सिंह सांखला को। कलयुग का क्या कहा जाता है? वाल्मीकि कहा जाता है। हम्म, बी बी डूंगरपुर सीधा सा है भाई। देखो यहां पर एग्जामिनर, ये तो आरपीएससी का भला हो कि उसने बांसवाड़ा ऑप्शन में नहीं दिया। अगर बांसवाड़ा ऑप्शन में दे देते और डूंगरपुर ऑप्शन में, अब तो हमें ये पता है भाई भोगीलाल पांड्या, इन्हें अपन वागड़ का गांधी कहते हैं। वागड़ का क्या कहते हैं? गांधी। सीमलवाड़ा से इनका संबंध था भोगीलाल पांड्या का। लेकिन अगर बांसवाड़ा और डूंगरपुर दे देते तो थोड़ा बहुत विद्यार्थी कंफ्यूज होता। अब तो यहां पर कंफ्यूज होने की कोई दिक्कत ही नहीं है। डूंगरपुर ध्यान रखना, आपको याद रखना है, आपको बोडू बाबू बाबू, अगर बांसवाड़ा पूछ लेता तो भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी करना था, और बोडू बोडू यानी भोगीलाल पांड्या ये हो जाएगा आपका डूंगरपुर। इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। बांसवाड़ा डूंगरपुर में प्राय अपन कंफ्यूज की स्थिति में आ जाते हैं। तो Bhogilal Pandya was associated with the Prajamandal of which princely state is right answer Dungarpur, option B. उत्तर क्रमांक दो आपका ठीक उत्तर होगा। नेक्स्ट, किस क्रांतिकारी ने क्रांतिकारियों के प्रशिक्षण के लिए वर्धमान पाठशाला की स्थापना की थी? Kesari Singh Barhat, Arjun Lal Sethi, Vijay Singh Pathik, Thakur Gopal Singh Kharwa. Which revolutionary had established Vardhaman Pathshala for the training of the revolutionaries? बताइएगा क्रांतिकारियों के प्रशिक्षण के लिए वर्धमान पाठशाला की स्थापना किसके द्वारा की गई? हालांकि ये जैन वर्धमान विद्यालय विद्यालय था, लेकिन यहां पर क्रांतिकारी भी आया करते थे, तो इसलिए अपन इनडायरेक्टली कह सकते हैं, डायरेक्टली तो ऐसा नहीं कह सकते। हाँ, 25 में ए, बी सौ प्रतिशत होगा। अर्जुन लाल सेठी बता रहे हैं। केसरी सिंह बारठ नहीं। अंग्रेजा ने भेद बताए घर आवे लो तो पहली गोली छाती माते केसरी सिंह री खावे लो। केसरी सिंह बारठ ने ऐसा नहीं कहा था। केसरी सिंह बारठ ने तो जो है अपने पूरा बारठ परिवार, अगर आपसे पूछे कि राजस्थान का कौन सा पूर्ण परिवार, तो दो परिवार थे, उनमें से एक बारठ परिवार जिसने पूरे परिवार ने भारत मां को गुलामी की बेड़ियों से आजाद करवाने के लिए अपना सर्वस्व त्याग दिया था। इसलिए बारठ परिवार के सम्मान में इनका जो जन्म स्थल था देवपुरा गांव, शाहपुरा तहसील, जिला भीलवाड़ा में, उसका नाम भी बदल करके बारठ जी का खेड़ा कर दिया है। बड़े सम्मान के साथ आज बारठ परिवार को इतिहास में याद किया जाता है। तो यहां पर बारठ तो नहीं होगा, पथिक जी भी नहीं होंगे, केसरी सिंह जी भी नहीं है, विजय सिंह जी भी नहीं है, गोपाल सिंह खरवा भी नहीं है, अर्जुन लाल सेठी। अर्जुन लाल सेठी का जन्म बताओ कहां पर हुआ था? जयपुर में हुआ था। जैन परिवार में इनका जन्म हुआ था। जयपुर से इन्होंने प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की थी। इलाहाबाद से इन्होंने हायर एजुकेशन प्राप्त की थी, उच्च शिक्षा प्राप्त की थी। उच्च शिक्षा प्राप्त करके जब वापस जयपुर लौटे तब इनको चोमू के जिला कलेक्टर का पद ऑफर किया गया। कहा कि सेठी जी आओ, आपकी बीए पूरी हो गई, कलेक्टर बन जाओ। सेठी ने कहा कि अगर सेठी नौकरी करेगा तो अंग्रेजों को देश से कौन भगाएगा। और सेठी जी ने इस नौकरी को ठोकर मारी और मित्रों संघर्ष की राह चुनी। अर्जुन लाल सेठी बाद में निजाम हत्याकांड के आरोप में इनको गिरफ्तार करके जेल में कैद किया गया था। बाद में अंतिम समय में ये कहां चले गए थे? ख्वाजा साहब की दरगाह, वहां पर इन्होंने मदरसों में मुस्लिम बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया था। तो ये अपने अर्जुन लाल सेठी थे। ऑप्शन बी यहां पर ठीक उत्तर होगा। नेक्स्ट, किस शैली के भित्ति चित्र अजारा की ओवेरी और मोती महल में देखने को मिलते हैं? नाथद्वारा शैली, उनियारा शैली, देवगढ़ शैली, किशनगढ़ शैली। Which style of murals are found in the Ajara ki Overi and Moti Mahal? Which style of the murals are found in Ajara ki Overi and Moti Mahal? Nathdwara style, Uniyara, Uniara style, Devgarh style और किशनगढ़ स्टाइल। यानी किस शैली के भित्ति चित्र ओजारा की हवेली एवं मोती महल में देखने को मिलते हैं? तो फटाफट से बता दीजिएगा, फटाफट से इसका उत्तर बता दीजिए भाई।
हाँ, अरे सीधा सा थोड़ा बहुत भी ज्यादातर बी बता रहे हैं, बी उत्तर ज्यादातर बता रहे हैं, उनियारा सी कम बता रहे हैं, बी ज्यादा बता रहे हैं। नाथ द्वारा शैली नहीं, राज सिंह का काल इसका सवर्ण काल कहलाता है। उनियारा शैली नहीं, अरे उनियारा टोंक में कहां अजेरा। Devgarh is the correct answer is following question. Devgarh चित्र शैली इसका सही उत्तर होगा। Which style of the murals are found in the Ajara ki Overi and Moti Mahal is the correct answer of Devgarh style. Devgarh चित्र शैली, देवगढ़ बताओ आपके काम पर आती है राजसमंद में। श्रीधर अंधारे, श्रीधर अंधारे इस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय जाता है। तो विकल्प C is the correct answer of following question, Devgarh Rajsamand. Next देखिएगा अगला प्रश्न, स्त्रियां अपने सिर पर सात चरियां रखकर नृत्य करती है, इनमें से सबसे ऊपर की चरी में तेल डालकर आग लगाई जाती है, ये नृत्य किस की विशेषता है? गुड़ला नृत्य, चक्री नृत्य, नेजा नृत्य या चरी नृत्य? और मुझे पक्का पता 50% विद्यार्थी इसका गलत उत्तर बताएंगे। Women dance with seven chairs on their heads, fire the lit by uh, pouring oil on the chari on tops. This is the speciality of which dance? ये किस नृत्य की मुख्य विशेषता है? इसमें कई विद्यार्थी गलत बताएंगे, देख लेते हैं। Woman dance with seven chairs on their heads, fire the lit of pouring oil on the chari on top. This is the specially speciality of which dance? ये किस नृत्य की मुख्य विशेषता है? यहां पर ए और डी उत्तर ज्यादातर बता रहे हैं, मुझे पक्का पता था इसमें गलत करेंगे। देखो नेजा नृत्य से कोई लेना देना नहीं है। नेजा इसका दूसरा नाम होता है खेल नृत्य, जो कि भील जनजाति से संबंधित एक नृत्य है, यहां पर इससे कोई संबंधित नहीं है। और चक्री नृत्य भी इसका उत्तर होगा नहीं। आ, कंजर जाति की अविवाहित कन्याओं के द्वारा कजली तीज अर्थात भाद्रपद कृष्ण तृतीया को बूंदी में एक तेज वृत्ताकार घेरे में चक्कर लगाते हुए आदिवासी या कंजर अविवाहित कन्याओं द्वारा जिस डांस का आयोजन किया जाता वो होता चक्री। गुड़ला इज रॉन्ग आंसर। अरे गुड़ला सिर पर मटका रख करके किया जाता है, ध्यान रखना, सिर पर मटका होता है लेकिन मटके के अंदर एक छिद्र होता है, उस छिद्र में दीपक जलता है, ना कि टॉप ऑफ द चेयर से, चरी के ऊपर नहीं जलता, छिद्र यानी छिद्र युक्त मटका रख करके नृत्य किया जाता है, वो गुड़ला नृत्य होता है। दोनों में कंफ्यूज, क्योंकि आरएस प्री में प्रश्न पूछा जा चुका है, महिलाओं द्वारा सिर पर छिद्रित मटका रखकर उसमें दीपक जलाते हुए कौन सा नृत्य किया जाता, तो आप बताएंगे Gudla dance very famous the Jodhpur, जो कि चैत्र कृष्ण अष्टमी के दिन जोधपुर में आयोजित होता है।
जबकि यहां पर कह रहा सात चरियां रखकर ऊपर की चरी में कपास के तेल से दीपक जला करके गुर्जर महिलाओं द्वारा एक नृत्य किया जाता मांगलिक अवसरों पर या बारात के स्वागत में, जिसकी प्रसिद्ध नृत्यांगना फलकूबाई है। तो ये जो स्पेशलिटी दे रखी है ये आपकी चरी नृत्य की होगी। ऑप्शन डी जो होगा आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा, यानी चरी नृत्य सही होगा। और चरी नृत्य राजस्थान में कहां का प्रसिद्ध है? किशनगढ़ का प्रसिद्ध है। और किशनगढ़ राजस्थान के किस जिले में आता है? अजमेर, एनएच आठ, वेर द परिवर्तित क्रमांक आपका एनएच अड़तालीस हो जाएगा। Option D is the correct answer, बिल्कुल सही है। हाँ, सातल देव, बिल्कुल सातल देव वाला गुड़ला नृत्य वो बिल्कुल सही है। प्रश्न में उत्तर है चरी। देखो सतीश शाह ने बिल्कुल सही बताया है। ऊपर लिखा हुआ चरी में तेल डालकर, प्रश्न में अगर थोड़ा बहुत भी कॉमन सेंस लगाते तो कोई दिक्कत ही नहीं थी। नेक्स्ट, गरबा नृत्य मुख्यतया किन जिलों में किया जाता है? गरबा नृत्य मुख्यतया किन जिलों में किया जाता है? अलवर भरतपुर, बांसवाड़ा डूंगरपुर, Kota Bundi, Barmer Jaisalmer. Garba dance is mainly performed in which districts? कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में गरबा नृत्य का आयोजन होता है? अलवर भरतपुर, बांसवाड़ा डूंगरपुर, कोटा बूंदी, बाड़मेर जैसलमेर। बताइए गरबा नृत्य मुख्यतया किन जिलों में किया जाता है? फटाफट बताओ भाई। आ, B B B, Banswara Banswara, Barmer Jaisalmer, क्या बात है। अरे वैसे तो सभी जगह होता है, लेकिन मुख्यतया पूछा है यहां पर। गरबा हाथ में छोटे छोटे डांडिये लेकर के आश्विन मास के नवरात्रा में। देखो गरबा मूलतः तो गुजरात का नृत्य है। गरबा मूलतः बताओ कहां का नृत्य है? गरबा मूलतः गुजरात का नृत्य है। और ये जो गरबा नृत्य है ये राजस्थान में किया जाता है डूंगरपुर, और डूंगरपुर के अलावा बांसवाड़ा। आप मुझे बताना भाई फटाफट, केवल और केवल यस और नो में जवाब देना, क्या गरबा नृत्य को मैं डांडिया नृत्य बोल सकता हूं क्या? यस और नो में जवाब देना केवल। भाई अपन नहीं बोलते नवरात्रा में डांडिया खेलने चले। क्या आप परीक्षा में बैठे हैं और उस समय गरबा नृत्य को आप डांडिया नृत्य बोल सकते हैं क्या? यस और नो में जवाब देना है। मान लीजिए परीक्षा में आ गया डांडिया नृत्य राजस्थान में कहां का प्रसिद्ध है, तो भी क्या मैं डूंगरपुर बांसवाड़ा करके आ जाऊंगा क्या? हाँ यस, हाँ प्रीति मीणा कह रही है यस यस यस, बहुत बढ़िया। नो नो, ज्यादातर का यस आ रहा है। बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। आ, यस, नहीं नहीं, अरे भाई गरबा को बोलने को कुछ भी बोल, आपको छूट है, लेकिन अगर परीक्षा में प्रश्न आ गया कि राजस्थान में डांडिया नृत्य कहां का प्रसिद्ध है, तो राजस्थान में डांडिया नृत्य मित्रों जोधपुर का प्रसिद्ध है। राजस्थान में डांडिया नृत्य कहां का प्रसिद्ध है? जोधपुर का। ये गुजरात विजय के उपलक्ष्य में जोधपुर में आयोजित किया गया नृत्य था डांडिया। तो गरबा मूलतः गुजरात का, राजस्थान में डूंगरपुर बांसवाड़ा, आश्विन मास के नवरात्रा, और डांडिया कहां का हो जाएगा? जोधपुर का। Next question on the screen, the whom are the famous artist Nathuram and Dulli Rana related to? प्रसिद्ध कलाकार नथुराम और दुलिया राणा का संबंध किससे है? कुचामनी ख्याल, शेखावाटी ख्याल, रम्मत एंड स्वांग। बताइएगा, the whom are the famous artist Nathuram and Duliya Rana related, यानी नाथुराम और दुलिया राणा इनका संबंध किससे है? कुचामनी ख्याल से है, शेखावाटी ख्याल से है, रम्मत से है या स्वांग से है? राजस्थान के लोक नाट्य का ये प्रश्न है। राजस्थान के लोक नाट्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद उपयोगी है और बेहद, हाँ अब देखना सर, अब सब नो लिखेंगे, हाँ बिल्कुल रम्मत, बहुत ही बढ़िया रम्मत। यहां पर विद्यार्थी गलती कर रहे हैं, साफ दिख रहा है गलती कर रहे हैं, कुचामनी ख्याल बता रहे हैं। अरे कुचामनी ख्याल नहीं है, कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक बताओ कौन है? लच्छी राम है, बक्सू राम, डालू राम इसके प्रसिद्ध कलाकार है, नहीं है नातू राम और दुलिया राणा का संबंध। शेखावाटी ख्याल बिल्कुल सही है, शेखावाटी ख्याल। अरे भाई चिड़ावा ख्याल आपने नाम सुना है क्या? चिड़ावा ख्याल, इस चिड़ावा ख्याल के जो प्रवर्तक है वो है नानू राम जी। प्रवर्तक बताओ कौन है? नानू राम जी। लेकिन कई प्रमाणिक पुस्तकों में इनका नाम नातू राम भी मिलता है, लेकिन सही नाम है नानू राम जी। और इस चिड़ावा की ख्याल को अगर लोकप्रिय बनाने वाला कोई व्यक्ति था तो वो था दुलिया राणा। और चिड़ावा झुंझुनू झुंझुनू यानी शेखावाटी ख्याल आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। विकल्प B is the correct answer of following question, Shekhawati या चिड़ावा की ख्याल। Next question on the screen, किस वाद्य यंत्र को बांस की खपचियों से बजाया जाता है तथा मुस्लिम लोग अधिक बजाते हैं? Which instrument is played with the bamboo splines and is played mainly by Muslims? मशक, बपंग, चंग और ताशा। किस वाद्य यंत्र को बांस की खपचियों से बजाया जाता है तथा मुस्लिम लोग अधिक अधिक बजाते हैं? बताओ कौन सा है भाई? मशक, बपंग, चंग या ताशा? इसका सही और सटीक उत्तर क्या होगा? हाँ, नानू राम जी का शिष्य था दूसरा, बिल्कुल दुलिया राणा, लोकेश बुरडक बिल्कुल सही बता रहा है भाई।
हाँ, डी डी मसक, नड़ मसक भेरुंजी के भोपे, नड़ करना भील, बिल्कुल। तासा मोरम में बजाते हैं, तासा मोरम में बजाते हैं। तो किस वाद्य यंत्र को बताइएगा, किस वाद्य यंत्र को? मसक नहीं, बपंग नहीं, बपंग कहां पर? मेवात क्षेत्र में बजाया जाता है। उमर फारूक मेवाती, जहूर खां मेवाती, ये इसके प्रसिद्ध कलाकार है। चंग हो चंगे बाजे, चंगे बाजे, बाएं हाथ में पकड़कर दाएं हाथ से, दाएं हाथ में पकड़कर बाएं हाथ से शेखावाटी में, यानी ये तो हाथ की चोट से। तासा वर द करेक्ट आंसर. तासा परातनुमा ढोल होता है जो गले में डाला जाता है। और ध्यान रखना, ताजिया मुहर्रम के अवसर पर ताजिया निकालते समय सबसे ज्यादा बताओ बांस की खपचियों से क्या बजाया जाता है? तासा बजाया जाता है। ऑप्शन डी यहां पर जो होगा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। नेक्स्ट पर्सन, तलवार की धार पर नाचना, कांच के टुकड़ों पर नाचना, जमीन से मुंह द्वारा रुमाल उठा लेना किस नृत्य की विशेषता है? Bhavai, Panihari, Kalbelia, Walar. Dancing on the edge of swords, dancing on the pieces of glass, lifting a handkerchief from the ground with the mouth area, the specialities of which dance? यह किस नृत्य की विशेषताएं हैं? सीधा प्रश्न है। Dancing on the edge of swords, dancing on the pieces of glass, lifting a handkerchief from the ground with the mouth area, the specialities of which dance? ये मुख्यतः विशेषताएं हैं भवाई नृत्य, पणिहारी नृत्य, कालबेलिया नृत्य या वालर नृत्य। देखते हैं कौन-कौन इसका सही और सटीक उत्तर बता पा रहा है। हाँ आ, सर कब तक चलेगी क्लास? 10 बजे तक नॉन स्टॉप चलेगी भाई, 10 बजे तक नॉन स्टॉप है चलेगी। तलवार की धार पर नाचना, कांच के टुकड़ों पर नाचना, जमीन से मुंह द्वारा रुमाल उठा लेना किस नृत्य की मुख्य विशेषता है? भवाई, पणिहारी, कालबेलिया, वालर। तो देखते हैं इसका सही और सटीक उत्तर कौन सा बता रहे हैं। भवाई, बहुत सही उत्तर है भवाई नृत्य। भवाई नृत्य इसकी उत्पत्ति मूलतः मूलतः गुजरात के मटका नृत्य से हुई है। इसकी उत्पत्ति मूलतः गुजरात के किस नृत्य से हुई है? मटका या मटकी नृत्य से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। भवाई नृत्य के राजस्थान में अगर आपसे प्रवर्तक पूछ ले कि राजस्थान में इसके प्रवर्तक कौन थे, तो राजस्थान में इसके प्रवर्तक थे एक तो नागोजी जाट और राजस्थान में ही एक प्रवर्तक थे जिनका नाम था बागोजी जाट। नागोजी जाट और बागोजी जाट इसके प्रवर्तक थे। तारा शर्मा और अस्मिता काला, अस्मिता काला जिन्होंने अपने सिर पर एक सौ ग्यारह, one one one, triple one, एक सौ ग्यारह मटके रख करके नंगी तलवारों पर, थाली गिलास के किनारों पर, कांच के टुकड़ों पर, नुकुली किलों पर, धारदार हथियारों पर नाचते हुए डांस किया था और अपना नाम लिम्का बुक में दर्ज करवाया था। स्मिता काला, तारा शर्मा, पुष्पा व्यास, वीणा अजमेरा, द्रौपदी, कुसुम, ज्योत्सना शर्मा, ये सब इसी नृत्य की नृत्यांगना है। और प्रदीप पुष्कर व रूप सिंह जी, ये भी इसी नृत्य के हैं। Option A is the correct answer of following question. ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, मंडन, नापा, भाणा, विद्याधर आदि का संबंध है नाट्य कला से, हस्तशिल्प से, वास्तुकला से, नृत्य कला से। Mandan, Napa, Bhana, Vidyadhar etc are related to dramatists, handicrafts, architecture, dance. बताओ इनका संबंध किससे है? सीधा साधा प्रश्न है भाई। हाँ, सी सी क्या पूछ रहा है? मूंगला पुंजला जोधपुर में कहाँ होगा सर, कितने होगा? अरे भाई आजकल तो जमाना जो है हाई प्रोफाइल है, आप आसानी से पहचान सकते हो कहाँ है कहाँ नहीं है। हाँ, तो सीधा सा प्रश्न है, मंडन, नापा, भाणा, विद्याधर। अरे भाई मंडन कौन था, याद है क्या? कुंभलगढ़ दुर्ग के वास्तुकार। कुंभलगढ़ दुर्ग के जो शिल्पी है, कुंभलगढ़ दुर्ग के जो वास्तुकार है, उनका नाम था मंडन। नापा, पोमा, पुंजा, भाणा, विद्याधर भट्टाचार्य, जयपुर का वास्तुकार, यानी यहां पर आपके आर्क, आर्किटेक्चर जो होगा, ऑप्शन सी जो होगा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। Option C is the correct answer. Next देखिएगा, दूसरी शताब्दी ईस्वा ईसा पूर्व काल की शंगुकालीन मूर्तियां कहां पर मिली है? इंपॉर्टेंट है, वैसे सारे ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन उन इंपॉर्टेंटों में भी ये कौन सा टेंट है? इंपॉर्टेंट है। नगर एवं रेड टोंक, बागोर भीलवाड़ा, गणेश्वर सीकर, पीलीबंगा। तो बताइए कौन सा है? Second century BC period Shunga period idols have been found in Nagar आ, हो गया, बागोर हो गया, गणेशपुर हो गया, सीकर हो गया या पीलीबंगा हो गया। देखते हैं इसमें कौन कौन आपके सही और सटीक उत्तर बता पाता है। हाँ, यहां पर देख पा रहे हैं, ए बता रहे हैं, ए बता रहे हैं। पुरातात्विक स्थल आपके दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व काल का नहीं है, मूर्तियां हैं दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व की। तो यहां पर नगर एवं रेड टोंक जिन्होंने भी बताया है उनका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है। बिल्कुल तैतीसवें में ए जिन्होंने बताया है उनका बिल्कुल सही है। अरे बागोर से कहां से पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं? गणेश्वर मछली पकड़ने का कांटा, मछली पकड़ने का कांटा पीलीबंगा से भी नहीं मिली है। आपका नगर एवं टोंक जो होगा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। प्राचीन भारत का टाटा नगर किसे कहते? प्राचीन भारत का टाटा नगर किसे कहते? प्राचीन भारत का टाटा नगर कहते हैं रेड को, और रेड बताओ राजस्थान में कहां पर है? टोंक में। विकल्प क्रमांक ए जिन्होंने बताया वो सही और सटीक उत्तर होगा। Next question on the screen, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ जीतकर उसका नाम खैराबाद किया था। मंगोल शरणार्थियों को आश्रय देने पर अलाउद्दीन खिलजी ने 1301 में रणथंभौर पर आक्रमण किया था। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? इसको इंग्लिश में पढ़ना चाहे तो यहां पर आप पहले पढ़ लीजिएगा। Consider the following statement. Alauddin won Chittor and named it Khairabad. Alauddin attacked Ranthambore in thirteen one eighty for giving shelter Mughal refugee. बताओ आपके जो मंगोल के रिफ्यूजी थे, मंगोल के शरणार्थी थे, उनको रक्षा देना। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, दोबारा से पढ़ लीजिएगा। Alauddin won Chittor and named it Khairabad. Alauddin attacked Ranthambore in thirteen one AD for giving shelter to Mongol refugees. Which of the above statement is era false? बताइएगा यहां पर असत्य कथन कौन सा है। ये आपका हिंदी में इसका ट्रांसलेट है, तो सीधा सा है, असत्य कथन का चयन आपको करना है। तो देखिएगा अलाउद्दीन खिलजी कौन क्या बता रहा है, तेरह में बी होगा, तेरह में ए होगा। सर आपने हिंदी वालों पेज निकाल दो, निकाल दियो भाई हिंदी वालों, मारवाड़ी में भी लाऊं साथे और, अरे मारवाड़ी में भी ले रहा हूं या दो भाषा ही ठीक है, फटाफट बताओ भाई। निम्नलिखित कथनों पर विचार करो। अलाउद्दीन ने चित्तौड़ जीतकर उसका नाम खैराबाद किया, सरासर झूठ बोल रहा, देखो कितना झूठ बोल रहा है। अरे अलाउद्दीन ने सिवाना का नाम खैराबाद किया था, जालोर का नाम जलालाबाद किया था, चित्तौड़ का नाम खिजराबाद किया था। अरे खैराबाद तो किसका किया था? अरे खैराबाद सिवाना का, खिजराबाद चित्तौड़गढ़ का। अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर का जलालाबाद रखा, गागरोन दुर्ग का, गागरोन दुर्ग का मुस्ताफाबाद किया था महमूद खिलजी प्रथम ने, आमेर का मोमिनाबाद किया था बहादुर शाह प्रथम ने, उदयपुर का मुहम्मद नगर किया था अकबर ने, बूंदी का फर्रुखाबाद किया था फर्रुख सिहार ने। पहला तो गलत हो जाएगा। और मंगोल शरणार्थियों को, the refugees of Mongol, Mongol के शरणार्थी कौन थे? मोहम्मद शाह और केमरू। याद करो, मोहम्मद शाह और केमरू मंगोल से धन लूट कर आ रहे थे, हमीर के पास आ गए, हमीर के पास से आ गए। तो फिर मीर मोहम्मद शाह और आपके केमरू, तो यहां पर ये तो बिल्कुल सही है, हमीर देव चौहान ने इनको शरण दी थी। तो असत्य कथन पूछा है, केवल और केवल एक नंबर जो है वो आपका सत्य है, ऑप्शन ए जिन्होंने बताया था।
हाँ, ऑप्शन ए बताया था उनका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर ए होगा। ठीक है, बी सही है। अरे क्यों है भाई बी सही? यहां पर असत्य पूछ रहा है, सत्य नहीं पूछ रहा। रे कॉमन सेंस लगा, कॉमन सेंस लगा। अगला आपका प्रश्न ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? कौन सा युग्म गलत है? मीराबाई कुड़की, कुड़की बताओ, कुड़की के ब्रैकेट में लिखा हुआ मेड़ता, कुड़की पड़ता है पाली में, यहां पर मेड़ता के स्थान पर आपको लिखना है पाली, यहां पर मेड़ता के स्थान पर क्या लिखना है? पाली। सहजोबाई करौली, दयाबाई अलवर, बताओ इनमें से कौन सा युग्म गलत है? आगे which of the following pairs is wrong? Mirabai Kudki Merta, Kudki Merta के स्थान पर मैंने आपको बता दिया पाली, सहजोबाई करौली, दयाबाई अलवर, बताइएगा कौन सा युग्म आपका गलत है? हम्म, सहजोबाई मेरा भी करेक्ट था, मेरा भी करेक्ट था। गई भैंस पानी में, ऐसे नहीं जाएगी रे। सर सभी जिलों के उपनाम बताओ प्राचीन। अरे अभी बताएंगे क्या उपनाम, ये साधारण परिचय है रे। अ, सतीश नहीं, रोज नहीं, कभी कभार आएंगे आपसे बातचीत करने। बी बी बी, यहां पर ए और बी, ए भी बता रहे हैं, कुछ कुछ बी भी बता रहे हैं। अरे भाई केवल दो बताना है, केवल आपको दो। मीरा जन्मी मेड़ता परनाई चित्तौड़, यानी मीराबाई का जन्म कुड़की पाली में ही हुआ था। ऐसा कहते हैं कि मीराबाई के जन्म के कुछ समय उपरांत ही उनके माताजी का स्वर्गवास हो गया था, इस कारण इनका लालन पालन हुआ था मेड़ता में। इसलिए अपन भजनों में भी गाते हैं मीरा जन्मी मेड़ता परनाई चित्तौड़। चित्तौड़ में कुड़की पाली में जन्म हुआ था। दयाबाई अलवर ठीक है, सहजोबाई भी अलवर। यहां पर आपका ध्यान रखना, क्या पूछा कौन सा युग्म गलत है, तो केवल दो। ऑप्शन बी जिन्होंने बताया है उनका उत्तर बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। बी जिन्होंने भी बताया है उनका ठीक उत्तर होगा। नेक्स्ट, गरीबदास जी, संत दास जी, जगन्नाथ जी, माधोदास जी आदि संतों का संप्रदाय, आदि संतों का संबंध किस संप्रदाय से माना जाता है? रामसनेही संप्रदाय, लालदासी संप्रदाय, दादू पंथ, जसनाती संप्रदाय। To which sects are saints like Garib Das ji, Saint Das ji, Jagannath ji, Madho Das ji believed to be related? बताइएगा ये किससे संबंधित है? सरल सा प्रश्न है। To which sects are saints like Garib Das ji, Sant Das ji, Jagannath ji, Madho Das ji believed to be related? Ramasanai sects, Laldasi sects, Dadu Panth sects, Jasnathi sects. बताइएगा सही और सटीक उत्तर कौन सा होगा?
आंसर जोधपुरा सभ्यता नहीं होगा क्या? जोधपुरा तो है ही नहीं ना भाई विकल्प में, तैतीस में, तैतीस में जोधपुरा तो विकल्प में ही नहीं है, विकल्प में ही नहीं था जोधपुरा। कहां था जोधपुरा? सी सी ए बता रहे हैं। हाँ प्रहलाद राम प्रजापत, मैंने आपकी बात देख ली है, जोधपुरा विकल्प में नहीं था ना। जोधपुरा सभ्यता जयपुर में है, जोधपुरा सभ्यता कहां पर है? जयपुर में, वो यहां पर विकल्प में नहीं था। B B C B C D, देखते हैं देखते हैं। अरे भाई सीधा प्रश्न है, गरीब दास जी, मिस्किन दास जी, गरीब दास जी जिन्होंने दादू पंथ में खालसा पंथ की स्थापना की थी, तो सीधा सा उत्तर है आपका C is the correct answer. Dadu Panth, Dadu Panth की मुख्य पीठ कहां है? कल पीएसआई के पेपर में आया था, सब इंस्पेक्टर के पेपर में, कि दादू संप्रदाय की प्रधान पीठ कहां है? नरेना। और नरेना बताओ आपका कहां पर पड़ता है? जयपुर में। तो दादू पंथ इसका सही और सटीक उत्तर होगा, द दादू सेक्ट्स। ऑप्शन क्रमांक C is the correct answer. Next question on the screen, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। राजस्थान एकीकरण सात चरणों में हुआ था। स्वतंत्रता के समय 19 रियासतें व चार ठिकाने थे। राजस्थान की निर्माण की प्रक्रिया 1956 में पूर्ण हुई थी। सिरोही का विलय पंचम चरण में हुआ था। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन गलत है? एक दो तीन, दो तीन चार, दो एवं चार, एक तीन एवं चार। इंग्लिश ट्रांसलेट देख लीजिएगा। Consider the following statements. The integration of Rajasthan took place in seven phase. At the time of independence there were 19 princely states and four thikanes, four thikanes. The process of the creation of Rajasthan was finalized in 1956 AD. Sirohi was merged in the fifth phase. Which of the above statement is incorrect? यहाँ पर असत्य युग्म आपका कौन सा होगा? One, two and third, two third and four, two and four, one third and four. बताइएगा कौन सा कथन असत्य है? सीधा सा प्रश्न है। The integration of Rajasthan took place in seven phase. Rajasthan एकीकरण सात चरणों में पूर्ण हुआ। At the time of independence where there were 19 princely state and four ठिकानाज। बताओ यहां पर चार ठिकाना थे। The process of the creation of Rajasthan was finalized in 1956 AD और Sirohi was merged in the fifth phase. फटाफट से बताओ भाई। हाँ पीछे निकालो गुरुजी, पीछे निकाल देते। कौन सा कथन गलत पूछा है यहां पर? सैंतीस में सी होगा। देखो पहला, राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में हुआ, बिल्कुल सही है। कब से कब तक? 18 मार्च 1948 से लगा करके 1 नवंबर 1956 तक। 18 मार्च 1948 से लगा करके 1 नवंबर 1956 तक सात चरणों में आठ वर्ष सात माह आठ वर्ष सात माह और चौदह दिन का समय टोटल एकीकरण होने में लगा था, ये तो बिल्कुल ठीक है। स्वतंत्रता के समय उन्नीस रियासतें और चार ठिकाने गलत, तीन ही ठिकाने थे, निमराना, लावा और कुशलगढ़, ये तीन ठिकाने थे। राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया उन्नीस सौ छप्पन में पूर्ण हुई, बिल्कुल। सिरोही का विलय पंचम चरण में हुआ, गलत। सिरोही का विलय in the six, the Sirohi merged in Rajasthan sixth phase, छठे चरण में सिरोही राजस्थान में विलय हुआ था। तो यहां पर असत्य कथन पूछा है, गलत कौन सा है? तो एक तो आपका दो नंबर गलत है और एक चार नंबर गलत है, दो और चार, यानी option C is the correct answer of following question. ठीक है, बिल्कुल। सिरोही का विलय जो है दो चरणों में हुआ था, सिक्स्थ और सेवंथ में, बिल्कुल। आबू और देलवाड़ा जो सिरोही रियासत के भाग थे वो सातवें चरण में मिले थे और सिरोही खुद कौन से में मिला था? छठे चरण में मिला था। Next question on the screen, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। आ, गलत युग्म को पहचानिएगा। कालीबंगा गग्गर नदी, आहाड़ आपके बनास नदी, बागोर कोठारी नदी, गणेश्वर कांकनी नदी। कौन सा आपका गलत युग्म है? Select the wrong pair. Kalibangan Ghaggar rivers, Ahar Banas river, Bagor Kothari river and Ganeshwar is also कान काकनी रिवर्स। बताइएगा कौन सी सभ्यता किस नदी के किनारे है, उसके लिए गलत युग्म का चयन आपको करना है। करेक्टेड इज द सी. क्या बात है, देख लेते हैं, अभी चेक कर लेते हैं भाई। अधिकांश पुरातात्विक स्थल किसी ना किसी नदी के किनारे स्थित है और किसके किनारे है, क्यों है, वो सारे कारण मैंने आपको पहले ही डिस्क्राइब कर दिए थे, पहले ही बता दिए थे। कालीबंगा गग्गर नदी, आहाड़ बनास नदी, बागोर कोठारी नदी, गणेश्वर कांकनी नदी। सेलेक्ट द रॉन्ग पेयर, यहां पर गलत उत्तर का, गलत जोड़े का चयन अपने को करना है। सर डी को लॉक कर दो। अरे वाह भाई वाह, कर दें लोग। कांतली हड़मन कुछ नहीं, डी कर दो सर, डी कर दो। ठीक है भाई, आप कहोगे तो मुझे तो करना ही पड़ेगा। आपकी बात सबसे ऊपर। कालीबंगा, हनुमानगढ़, गग्गर नदी के किनारे आहाड़। यहां से एक बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया था, अब एग्जाम का नाम तो मुझे याद नहीं है, लेकिन प्रश्न यह था, बनास नदी के घाटी क्षेत्र में, बनास नदी के प्रवाह क्षेत्र या प्रवाह तंत्र में किस पुरातात्विक स्थल का उत्खनन किया गया। यानी ऐसा जरूरी नहीं है कि बनास नदी, यहां पर आहाड़, आहाड़ के आगे आयड़ भी दे सकता था, वो बेड़च भी दे सकता था। बनास नदी का जो पूरा घाटी क्षेत्र है वहां पर यह आहाड़ सभ्यता विकसित हुई है। बागोर कोठारी नदी, गणेश्वर कांकनी कहां पर है? कांकनी, कांकनी यहां पर कहां आ गई? Ganeshwar is located in era of Kantli rivers. Kantli नदी के किनारे गणेश्वर पुरातात्विक स्थल स्थित है।
झुंझुनू जिले को बराबर दो भागों में बांटने वाली नदी कौन सी है? तो झुंझुनू जिले को बराबर दो भागों में बांटने वाली नदी आपकी कांतली नदी है। गणेश्वर जो पुरातात्विक स्थल है, इसे ताम्र युगीन सभ्यताओं की जननी कहा जाता है। ताम्र युगीन सभ्यताओं की बताओ क्या कहा जाता है भाई? जननी कहा जाता है। ताम्र युगीन सभ्यताओं में सबसे पुरानी सभ्यता यही है। मछली पकड़ने का कांटा, ये कांटा कई परीक्षाओं में लग चुका है, ध्यान रखना। कांटा लगा, मछली पकड़ने का कांटा, बाण गरे, ये सारे के सारे अवशेष यहीं से प्राप्त हुए हैं। तो आपका विकल्प क्रमांक जो डी होगा वो सही और सटीक उत्तर होगा। Next question on the screen, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिएगा। एक तरफ उत्खनन स्थल है और दूसरी तरफ जिला है। नगरी टोंक, नोह, भरतपुर, जोधपुर या जोधपुर, बालाथल, उदयपुर। उपयुक्त युग्म में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? कौन सा युग्म सही सुमेलित है, यानी यहां पर सही सुमेलित है, ये आपको चयन करना है। इसको इंग्लिश ट्रांसलेट देख लीजिएगा। कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स। एक तरफ एक्सकेवेशन साइट्स दे रखी है और दूसरी तरफ उनके डिस्ट्रिक्ट दे रखे हैं। नगरी टोंक, नोह, भरतपुर, जोधपुर या Jodhpur, Balathal, Udaipur. Which of the above pairs is are correctly matched? सही कौन सा सुमेलित है, फटाफट से बताओ भाई। हाँ, मछली पकड़ने वाला कांटा, हाँ ये रहा। नगरी टोंक, नोह, भरतपुर, जोधपुर या जोधपुर, बालाथल, उदयपुर। यहां पर कौन सा जोड़ा सही आपका सुमेलित है? मैं गणेश्वर से हूं, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया है। फटाफट से बताओ भाई। हम्म, क्या बात है, बी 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 देख लेते हैं। देखो नगरी, अरे नगरी नगर नहीं है, नगरी है। नगरी टोंक में कहां है? नगर और रेड वो है टोंक में। नगरी जो मध्यमिका या माध्यमिका कहलाती थी, जिसका उल्लेख पाणिनि ने, बहुत महत्वपूर्ण शब्द बोल रहा हूं ध्यान रखना, पाणिनि ने अपने ग्रंथ अष्टाध्यायी में किस पुरातात्विक स्थल का उल्लेख किया है? तो वो नगरी या मध्यमिका ये है चित्तौड़ में। नोह भरतपुर बिल्कुल ठीक है। जोधपुरिया, अरे जोधपुरिया मारे जोधपुर में कोनी रे, ओ जोधपुरिया साबी नदी रे किनारे माते, ओ जोधपुरिया आपरे साबी नदी रे किनारे माते जयपुर जिला माए है। कौन सा जिला माए है? जयपुर जिला माए है। साबी की एकमात्र सहायक नदी है सीता नदी। साबी की एकमात्र सहायक नदी है सीता नदी, जिसे संकटकालीन नदी भी आपा केवा।
तो जोधपुर या जोधपुर गलत है और बालाथल उदयपुर ये आपका ठीक है। क्या पूछा है? सही सुमेलित है दो और तीन, दो और तीन यहां पर कहीं पर आपको दिख रहा है। सही सुमेलित कौन सा है? बालाथल उदयपुर हो गया, जोधपुर या जोधपुर गलत हो गया, नोह भरतपुर हो गया, नगरी टोंक हो गया। यानी दो और तीन क्या, दो और चार, दो और चार, दो और चार कौन से में दिख रहा है? ऑप्शन सी में दिख रहा है। तो मिला दो भाई ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा, बिल्कुल। हाँ अच्छा, रॉन्ग पूछा है, हाँ सर थोड़ी करवाओ, थोड़ी तो करवा रहे हैं और क्या, ये पूरा विस्तार से व्याख्या तो बता रहे हैं। C is the correct answer, दो और चार आपका ठीक है उत्तर है होगा। चलो नेक्स्ट प्रश्न, सभ्यता के अनाज रखने के बड़े भंडार भी मिले हैं जिन्हें स्थानीय भाषा में गोरे और कोटे कहा जाता है। यहाँ विशिष्ट आकृति के बर्तनों को ब्लैक एंड रेड वेयर कहा जाता है। खाली स्थान के लिए सही विकल्प है कालीबंगा, बेराट, बागोर और आड़। बहुत शानदार प्रश्न है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। Large stores of keeping the grains have also been found in relics of civilization which were called Gore and Kotha in the local language. Here the utensils of specific shapes are called black and red ware. The correct option for the blank space is, यानी रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द आपका कौन सा होगा? सीधा सा प्रश्न है। Large stores of keeping the grains have also been found in relics of civilization which are called gore and kotha in the local language. Here the utensils of specific shape are called black and red ware. The correct option for the blank space is. यहां पर आपका सत्य युग्म कौन सा, किस पुरातत्व? थोड़ी देर पहले मैंने ये आपको व्याख्या में बताया भी था, इस बार तो मुझे चेक करना पड़ेगा कौन कौन गलत बता रहा है। ये थोड़ी देर पहले मैंने ये बताया था, ये ए कौन बता रहा है, कमेंट बड़े फास्ट आ रहे हैं, दिख नहीं पा रहा है। प्रमोद बता रहा है, अच्छा डी बता रहा, बागोर, बागोर वाला कौन है भाई? ये एसपी तंवर है, हाँ ये भी गलत बता रहा, डी सौ प्रतिशत है। अरे भाई थोड़ी देर पहले अगर ज्ञान से सुना था, कान खुले करके सुना था तो बताया था आहाड़। आहाड़ बताओ कहां पर है? उदयपुर में, जिसको मैंने कहा कि स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं, धूलकोट भी कहते हैं। एच डी सांकलिया, धीरज कुमार सांकलिया ने आहाड़ पुरातात्विक स्थल को बनास संस्कृति भी कहा था। गोपीनाथ शर्मा ने इसे अगाट दुर्ग भी कहा था, इसे ताम्रवती नगरी भी कहा जाता है। तो यहां पर आहाड़ आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। जिन्होंने भी डी उत्तर दिया था उनका बिल्कुल सही उत्तर है।
Next question on the screen, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? यहां पर कौन सा जोड़ा जो है आपका सुमेलित नहीं है? टाटा नगर रेड टोंक, मालव नगर नगर टोंक, जांगल प्रदेश अलवर, विराट नगर Bairat. Which one of the following pairs is not correctly matched? बताओ कौन सा मैच्ड नहीं है यहां पर? टाटा नगर रेड टोंक, मालव नगर नगर टोंक, जांगल प्रदेश अलवर एंड विराट नगर बैराट। कौन सा जोड़ा मेल नहीं खा रहा रे? B C, B C. Sir एक दो शेर शायरी हो जाए। नहीं नहीं भाई, देखो शेर शायरी नहीं, ये स्टडी का मंच है। ये किसका मंच है? पढ़ने का मंच है, पढ़ाई का मंच है। ध्यानपूर्वक अनुशासन के साथ पढ़ने वालों के लिए ये उत्तम मंच है। शेर शायरी के लिए हमारे चैनल पर अलग-अलग समय पर अलग-अलग कार्यक्रम, काव्य सम्मेलन वगैरह होते रहते हैं, इसलिए समय बड़ा महत्वपूर्ण है। मत करजे रे तू गुमान, ये समय रो भरोसो कोनी, कद पलटी मार जाओ। तो समय बड़ा महत्वपूर्ण है। इन समय री जो आदमी कदर करेला बिन आदमी ने हमेशा ही दुनिया में कदर होवेला, और जो इन समय ने ठोकर मार निकाल देवेला जमानो भी ने पूरा जीवन भर ठोकर मारेला। इन बात ने ध्यान पूर्वक आपने दिमाग में बिठा लेवनी है। Next question on the screen, which one of the following pairs is not correctly matched? कौन सा जोड़ा सही मैच नहीं कर रहा है? टाटा नगर रेड टोंक, अभी अभी बताया प्राचीन भारत का, थोड़ी देर पहले बताया था प्राचीन भारत का जो है वो टाटा नगर किसे कहते हैं? रेड टोंक को। मालव नगर, ये नगर टोंक जिसे कारकोट नगर भी कहा जाता था, जिसे बताओ कौन सा नगर भी कहा जाता था? कारकोट नगर भी कहा जाता था। जांगल प्रदेश अलवर is wrong. Jangal Pradesh Bikaner और नागौर या बीकानेर जोधपुर वर्तमान का जो क्षेत्र सटावा था वो क्षेत्र था जांगल प्रदेश, मूलतः बीकानेर था। विराट नगर बैराट, यहां पर जो जोड़ा होगा आपका वो जांगल प्रदेश वाला रॉन्ग यानी रॉन्ग पेयर हो जाएगा। विकल्प क्रमांक C is the correct answer of following a question, बिल्कुल option C. Next question on the screen, Rajasthan के समाज सुधारक जिनका संबंध बाल विवाह निषेध कानून बनवाने से था, जमनालाल बजाज, मानकरण शारदा, हरविलास शारदा, जयनारायण व्यास। जयनारायण व्यास फटाफट से बताओगा। The social reformers of Rajasthan वो is related to the making of the prohibition of child marriage act is Jamnalal Bajaj, Manak Manak Mankaran Sharda, Harvilas Sharda और जयनारायण व्यास। राजस्थान के वह समाज सुधारक जिनका संबंध बाल विवाह निषेध कानून से था। फटाफट से बता दीजिएगा इसका सही और सटीक उत्तर क्या होगा। हरविलास शारदा, क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, डी बता रहे हैं। देखो जमनालाल बजाज, इनका संबंध नहीं था। काशी का बास सीकर, गांधी जी के पांचवें पुत्र, कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में गांधी जी का पांचवां पुत्र किसे कहा गया? जमनालाल बजाज को कहा गया था। ये स्वयं को गुलाम नंबर चार कहकर पुकारते थे। ये कहते थे कि गुलाम नंबर एक भारत मां है जो अभी अंग्रेजों की गुलामी झेल रही है। गुलाम नंबर दो पर ये राजस्थान को कहते थे और गुलाम नंबर तीन वो खुद की देसी रियासत या देसी राज्य सीकर को और स्वयं को गुलाम नंबर चार कहते थे। ये संपादकीय भामाशाह थे। अधिकांश समाचार पत्रों को वित्तीय सहायता इन्होंने प्रदान की थी। मानकरण शारदा नहीं, हरविलास शारदा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा हरविलास शारदा। हरविलास शारदा के बारे में एक लाइन और भी याद रखना, तारागढ़ कदाचित भारत का प्रथम गिरी दुर्ग था। ये प्रश्न हूबहू छपकर आएगा कभी ना कभी। क्या बोला मैंने? तारागढ़ कदाचित भारत का सर्वप्रथम गिरी दुर्ग था। कथन किसका है? तारागढ़ को राजस्थान का जिब्राल्टर कहते हैं, बिशप हेबर ने कहा था, रट रखा है, लेकिन वो एग्जामिनर एक कदम आगे बढ़ेगा और क्या पूछेगा? तारागढ़ कदाचित, तारागढ़ शायद भारत का पहला गिरी दुर्ग था, ये हरविलास शारदा ने कहा था। शारदा ने 1939 में एक कानून बनाया था, शारदा एक्ट, और ये शारदा एक्ट पूरे देश में 1 अप्रैल 1930 को लागू हुआ था। 1 अप्रैल 1930 को लागू हुआ था, जिसके तहत विवाह योग्य न्यूनतम आयु लड़के की आयु 18 वर्ष रखी गई और लड़की की आयु 14 वर्ष रखी गई। ये कहा गया 18 रा छोरा 14 री छोरी, तभी बांधो ब्यारी डोरी। ऐसा कानून था शारदा एक्ट, जिसको बनाने वाले कौन थे? हरविलास शारदा। कहां के रहने वाले थे? अजमेर के। लेकिन इस कानून में 1978 में परिवर्तन किया गया, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम लागू किया गया, जिसके तहत लड़के और लड़की की विवाह योग्य आयु में इजाफा करते हुए 21 रा छोरा 18 री छोरी, तभी बांधो ब्यारी डोरी, यानी 1978 में लड़के और लड़की की विवाह योग्य न्यूनतम आयु 21 और 18 वर्ष कर दी गई थी। ऐसा आपके हरविलास शारदा, यानी the social reformers of Rajasthan वो is related to the making of the prohibition of child marriage act is Harvilas Sharda is known also Sharda act which palace rapid in 1 April 93 1930 AD. 1 अप्रैल 1930 को ये पूरे देश में बताओ क्या हुआ था, लागू हुआ था। Option C is the correct answer of following question. Next, Ali Bakshi Khyal कौन से क्षेत्र में प्रचलित लोक नाट्य शैली है? चित्तौड़गढ़, करौली, अलवर, चिड़ावा। Ali Bakshi Khyal is a popular folk drama style in which region? बताओ किस क्षेत्र में प्रसिद्ध ख्याल है? फटाओ फटाफट से बताओ भाई। हाँ, सर पीडीएफ कहाँ है? अरे क्लास तो पूरी होने दो, उसके बाद पीडीएफ की बात करना। पीडीएफ पे तो बताओ भाई, अली बख्शी ख्याल कौन से क्षेत्र में प्रचलित है? Chittor, Karauli, Alwar, Chirawa. Ali Bakshi Khyal is popular folk drama is style in which region? Chittor, Karauli, Alwar. कई बार आरपीएससी का फेवरेट प्रश्न है ये, आरपीएससी का फेवरेट प्रश्न है, सबसे ज्यादा यही प्रश्न पूछा जाता है। चिड़ावा नहीं, चिड़ावा की ख्याल है। चित्तौड़ नहीं, चित्तौड़ क्षेत्र में कौन सी ख्याल प्रसिद्ध है? आपके तुरा कलंगी ख्याल, निम्बाहेड़ा, गोसुंडी, उस क्षेत्र में चित्तौड़गढ़ वाला वो जो बेल्ट है वहां पर तुरा कलंगी ख्याल, तुकनगिर और शाह अली द्वारा प्रवर्तित ख्याल वो प्रसिद्ध है। करौली नहीं, हैला ख्याल। और आपका यहां पर अली बख्शी ख्याल जो होगा वो ध्यान रखना मुंडावर क्षेत्र की लोकप्रिय है, और मुंडावर कहां पर है? अलवर में है। राव अली बख्श, राव अली बख्श इस ख्याल के परिवर्तक माने जाते हैं। सेंध और ठुमरी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। सेंध और ठुमरी ये अली बख्शी ख्याल में प्रमुख ख्यालों में नाम आता सेंध और ठुमरी का। Option C is the correct answer of following question. Next question on the screen. अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महारावल की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी? Jaipur, Bundi, Jhalawar, Karauli. Which state sent military aid to help Kota Maharao in the freedom struggle of 1857 AD? बताइएगा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम के समय कोटा महाराव की सहायता के लिए किस राज्य की सहायता सेना भेजी? जयपुर, झालावाड़ और बूंदी और करौली। फटाफट से इसका उत्तर बता दीजिएगा, फटाफट से। हाँ, यहां पर ज्यादातर बी बता रहे हैं और कुछ डी भी बता रहे हैं। अरे सीधा सा है भाई, अच्छे से समझ लेना। 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन, 15 अक्टूबर 1857 एडी, 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन की बात है। लाला जयदयाल, लाला जयदयाल और मेहराब खां, इन दोनों व्यक्तियों के नेतृत्व में कोटा में जन विद्रोह की शुरुआत होती है। लाला जयदयाल व मेहराब खां के नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने कोटा दुर्ग का घेराव किया और कोटा दुर्ग का घेराव करते हुए कोटा के तत्कालीन political agent major Burton, major Burton के दो पुत्र फ्रैंक व औरतर और बर्टन के निजी चिकित्सक सेल्डर व कोटम, इनको क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया और तत्कालीन कोटा शासक राम सिंह द्वितीय को नजरबंद करके 15 अक्टूबर के दिन क्रांतिकारियों ने इस दुर्ग पर अपना आधिपत्य स्थापित किया।
आधिपत्य 30 मार्च अठारह सौ अट्ठावन तक रहा। 30 मार्च अठारह सौ अट्ठावन तक इस दुर्ग पर क्रांतिकारियों का ही अधीनती रही, लेकिन अठारह सौ अट्ठावन तक देश के अलग-अलग हिस्सों में, राज्य के अलग-अलग हिस्सों में क्रांति की जो आग भड़की थी वो धीरे-धीरे कमजोर होना शुरू हो गई थी। इस कारण अंग्रेजों ने कोटा दुर्ग को आजाद करवाने के लिए रॉबर्टसन के नेतृत्व में सेना भेजी। रॉबर्टसन जब इस दुर्ग को आजाद करवाने के लिए आ रहे थे तब करौली के शासक मदन पाल सिंह, करौली के शासक, करौली के शासक का नाम था मदन पाल सिंह। मदन पाल सिंह जी के द्वारा रॉबर्टसन की सेना की सहायता करते हुए दोनों की संयुक्त सेना ने कोटा दुर्ग पर आक्रमण करके क्रांतिकारियों को यहां से खदेड़ा, दुर्ग को आजाद करवाया, राम सिंह द्वितीय को आजाद करवाया। इस बात से खुश होकर के अंग्रेजों ने मदन सिंह को GCI, general commander of India एवं इनकी तोपों की सलामी में वृद्धि कर दी गई थी। करौली के शासक मदन पाल। तो which state sent military aid to help Kota Maharao in the freedom struggle of 1857 AD is the correct answer, Karauli, option D. Next question on the screen. सही युग्मों को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों की सहायता से सही उत्तर का बताओ क्या करना है, चयन करना है। नारायणी पलटन और भवानी पलटन ने भाग लिया था। क्या बात है गौरव विजय। हाँ, हम्म, B B B, आ, B B C B C B C. फटाफट बताओ। जसनाथ जी रेवासा सीकर, शीतला माता चाकसू जयपुर, जाम्भोजी मुकाम नोखा, जीण माता कतरियासर। सही सुमेलित करना, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं आनी चाहिए। मुझे लगता नहीं है किसी को कोई दिक्कत आएगी क्या, किसी को कोई दिक्कत आएगी क्या? फटाफट बताओ भाई। B C D B B B, ज्यादातर बी बता रहे। अरे ऐसे प्रश्नों को तो आप कॉमन सेंस लगा के भी सोल्व कर सकते हो। ए बी सी और डी। जसनाथ जी, जसनाथ जी मुझे पता है कतरियासर बीकानेर, बॉर्न 1482, 1482 में जसनाथ जी का जन्म हुआ था कतरियासर बीकानेर। जानी गोत्रीय जाट परिवार, हमीर और रूपा दे इनका लालन पालन किया था। शीतला माता सील की डूंगरी चाकसू जयपुर, सील की डूंगरी चाकसू जयपुर। तो बताओ माधो सिंह प्रथम के द्वारा मंदिर का निर्माण। जाम्भोजी, जाम्भोजी का जन्म बताओ कहां पर हुआ था? पीपासर नागौर में फोर्टीन फिफ्टी वन एडी, चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में इन्होंने अपने प्राण यानी देह का त्याग किया था लालासर बीकानेर में, लेकिन मुक्ति जो स्थल है वो है मुक्ति धाम मुकाम समरातल धोरा मुकाम पोस्ट तालवा नो तहसील नोखा जिला बीकानेर। तो यहां पर हो जाएगा मुकाम। और जीण माता जन्म हुआ था गांगू गांव चूरू में, ध्यान रखना जीण माता का जन्म हुआ था गांगू गांव चूरू, लेकिन पूजा स्थल है रेवासा सीकर, वहां पर मोहित हट्टड़ या हट्टड़ चौहान के द्वारा इनके मंदिर का निर्माण करवाया गया। तो ए में आएगा आपका चार नंबर। बताओ ए में चार, ए में चार कहां है? केवल यहां है। तो आप आंख बंद करके इसका उत्तर कौन सा कर सकते थे? बी कर सकते थे। बी में दो आ जाएगा, सी में आपका तीन और डी में एक, चार दो तीन एक, चार दो तीन एक। B is the correct answer of following question. हाँ, मुका में टोपी की पूजा, खड़ाऊ की पूजा पीपासर में होती है भाई। जाम्भोजी की खड़ाऊ की पूजा कहां होती है? पीपासर में। नेक्स्ट ये आपका अंग्रेजी में हो गया, इसका translate. Match the correct pairs and select the correct answer using the code given below, movements and palaces. तो नेक्स्ट पर्सन पर आ जाओ भाई। नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा युग्म सही है? नीचे कुछ युग्म दिए गए हैं, उनमें से कौन सा युग्म सही है? फटाफट से बताओ भाई। आ, सोने का काम, आ, सोने का काम हरी मीनाकारी के साथ नाथ द्वारा, लकड़ी का काम लकड़ी के घोड़े, लकड़ी के घोड़े के खिलौने कोटा, पत्थर के खिलौने आपके हो जाएंगे Galiakot, Chandan printing Pratapgarh. Which of the following pairs are correct? Gold work with green meenakari Nathdwara, wooden horse toys Kota, stone toys Galiakot, और आपके हो जाएंगे जो है चंदन प्रिंटिंग यानी प्रिंटिंग जो है प्रतापगढ़ की। कौन सा युग्म सही है फटाफट से बताओ भाई। हाँ, सी सी गुरुदेव पुलिस में प्रश्न आ सकते हैं क्या? बिल्कुल आ सकते हैं। B C B C D D D D C D D D, ओ हो हो, सी और सी, सी सी, अच्छा सी। हाँ तो देख लेते हैं भाई, ज्यादातर का उत्तर सी आ रहा है, कुछ ए भी आ रहे हैं, कुछ डी भी आ रहे हैं। सोने का काम यानी हरे रंग के कांच पर सोने की नक्काशी का कार्य, ये तो थेवा कला प्रतापगढ़ की। लकड़ी के घोड़े के खिलौने यानी लकड़ी के जो घोड़े बने हुए होते हैं ये उदयपुर के, ये गलत है। लकड़ी के खिलौने उदयपुर, लकड़ी के झूले जोधपुर, पत्थर के खिलौने गलियाकोट, बिल्कुल सॉफ्ट स्टोन तराश कर बनाए जाते हैं। ऑप्शन सी यहां पर ठीक उत्तर होगा। जिन्होंने भी सी उत्तर बताया है वो बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। सॉफ्ट स्टोन जो गिया पत्थर होता है उसको तराश कर, हालांकि पूरे पत्थर के नहीं होते, उसको तराश करके अच्छे खिलौने बनाए जाते हैं। तो यहां पर स्टोन टॉयज गलियाकोट। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान संगीत कला के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार विजेता है? अनवर खान, लाखा खान, सदीक खान। केवल एक, केवल एक और दो, केवल एक और तीन, एक दो और तीन। Who among the following is Padma Shri awarded in the field of Rajasthan musical arts? बताइएगा Anwar Khan, Lakha Khan, Sakid Khan, first only, first and second, first and third, first and second and third, तीनों। इसमें सही उत्तर आपका कौन सा होगा? शुद्ध गुजर कह रहे हैं बी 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 सी। अरे सुबोध, पढ़ना है वहां से पढ़ लेना, वहां से पढ़ लेना, वो तो पेपर होगा तब पता चलेगा। हाँ तो देख लेते हैं कौन कौन सही बता रहे हैं। बी उत्तर कम ही लोगों का आ रहा, पिंकी यादव सही बता रही है, ज्यादातर सी बता रहे हैं, ज्यादातर बताओ क्या बता रहे हैं, सी बता रहे हैं। अरे भाई राजस्थान संगीत कला, संगीत कला के क्षेत्र में पद्मश्री कौन है? तो देखो अनवर खान है, लाखा खान है, अलवर खान है और लाखा खान है, केवल एक और दो जिन्होंने बी बताया। सदी खान कहां है पद्मश्री बताओ, तीन कौन बता रहा है? तो यहां पर हाँ बिल्कुल बिल्कुल B B B B B B जिन्होंने बताया है उनका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है, बाकी सबका गलत उत्तर है भाई। बी जिनका है बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है। प्राग ऐतिहासिक काल की बागोर सभ्यता के अवशेष किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है और इंपॉर्टेंट प्रश्न। From which palace have the remains of the Bagor civilization of prehistoric times been found? बताइएगा कौन सा इसका सही और सटीक उत्तर होगा। तो प्राग ऐतिहासिक काल की बागोर सभ्यता के अवशेष किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? From which palace have the remains of the Bagor civilization of prehistoric times been found? फटाफट बताइएगा।
B B C B C B C A A, क्या बात है, ओजियाना। अरे भाई ओजियाना से क्यों, ओजियाना से क्यों? महासतिया बिल्कुल सही उत्तर बता रहे हैं, जो भी सी बता रहे हैं इसका बिल्कुल सही उत्तर बता रहे हैं। ओजियाना बताने वाले गलत है। अरे ओजियाना एक अलग पुरातात्विक स्थल है जो भीलवाड़ा से या बागोर सभ्यता के अवशेष कहां से प्राप्त हुए हैं? तो महासतिया नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन सी जिन्होंने बताया है उन सबका सही है, बाकी सबका गलत है। महासतिया नामक स्थान से ये प्राप्त होता है, बिल्कुल C, C is the correct answer. Next question on the screen, तरप्पी वा तारप्पी वाद्य यंत्र का प्रयोग है भाई, ये तारप्पी, तरप्पी नहीं है, तारप्पी वाद्य यंत्र का प्रयोग, तारप्पी। ये अभी कोई एक आरटीयू कोटा, आरटीयू कोटा जो है उसका सहित एक कोई पेपर था, किसी डिपार्टमेंट में उसकी वैकेंसी निकली थी, उसमें यह प्रश्न आया था। तारप्पी वाद्य यंत्र का प्रयोग निम्न निम्न में से किस जाति के द्वारा किया जाता है? Kathodiya, Manganiyar, Nat, Garasia. Tarappi musical instrument is used by which caste mainly? बताइएगा, कथोड़िया, मांगणियार्स, नट्स एंड ग्रासियाज, कौन सी जाति के द्वारा इसका? B C B C B C B और सी ज्यादातर बता रहे हैं। ओजियाना भीलवाड़ा, हाँ ओजियाना भी भीलवाड़ा में है, वो भी अलग पुरातात्विक स्थल है, बागोर महासतिया से खोजा गया। B C B C D D, यहां पर सी कर रहे हैं, बी कर रहे हैं और ए भी कई विद्यार्थी बता रहे हैं। ये तो सीधा सा प्रश्न है भाई, बी ज्यादातर बता रहे हैं और कुछ ए भी बता रहे हैं। अरे तारप्पी है, तारप्पी है, तार, तरपी नहीं है, सही नाम क्या है? तारप्पी। तारप्पी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कथोड़ी। यहां पर जिन्होंने भी ए बताया है उनका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है कथोड़ी जाति के द्वारा। और राजस्थान में कथोड़ी जाति, देखना कथोड़ी जाति मूलतः राजस्थान की नहीं है, कथोड़ी राज्य जाति जो है मूलतः महाराष्ट्र की है और महाराष्ट्र से इनको यहां पर लाकर बसाया गया। उदयपुर में कोटड़ा व झाड़ोल तहसील में सबसे ज्यादा ये निवास करती है। वर्ष 2011 की अगर पॉपुलेशन काउंटिंग की बात करूं, जनगणना की बात करूं, तो इनकी जनसंख्या मात्र 4833 है, जो राजस्थान के उदयपुर जिले की कोटड़ा व झाड़ोल तहसील में निवास करती है। खेर के वृक्ष से कत्था तैयार करने के कारण इस जनजाति का नाम हो गया कथोड़ी जनजाति। तो ध्यान रखना, ऑप्शन ए यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न, राजस्थानी का स्वतंत्र भाषा के रूप में वैज्ञानिक विश्लेषण प्रस्तुत करने वाले प्रथम विद्वान कौन थे? बताइएगा। James Tod, George Abraham Grierson, George Gibson, Taylor Holmes. Who was the first scholar to present a scientific analysis of Rajasthani as an independent language? बताइएगा यहां पर आपका असत्य कथन कौन सा है? हाँ, बी बता रहे हैं भाई, चेक कर लेते हैं। राजस्थानी का स्वतंत्र भाषा के स्वरूप रूप में वैज्ञानिक विश्लेषण प्रस्तुत करने वाले प्रथम विद्वान कौन थे? Who was the first scholar to present a scientific analysis of Rajasthani as an independent language? James Tod, George Abraham Grierson, George Gibson and Taylor Holmes. देखते हैं, B B B C B C B और सी यहां पर बता रहे हैं, कुछ ए बता रहे हैं, George Abraham Grierson, George Abraham Grierson. तो यहां पर जिन्होंने भी उत्तर बी बताया है उन सब का उत्तर बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, इनके द्वारा 1912 में एक पुस्तक लिखा गई थी, the linguistic survey of India, भारतीय भाषाओं का सर्वेक्षण, the linguistic survey of India. उसमें राजस्थानी भाषा का पहली बार वैज्ञानिक वर्गीकरण प्रस्तुत किया गया था। तो सो करेक्ट आंसर यहां पर आपका जो सत्य युग्म होगा उत्तर क्रमांक B, George Abraham Grierson. Next question देखिएगा, अलवर चित्र शैली के वह कौन से कलाकार थे जिन्होंने महाराजा मंगल सिंह के समय हाथी दांत के फलकों पर सूक्ष्म चित्र बनाए थे? राम गोपाल और जगमोहन, मूलचंद और उदय राम, जमुना दास और शालिग्राम, नंद राम व Shivdan Singh. Who was the artist of the Alwar painting style who made subtle paintings on the surface of the ivory during the times of Maharaja Mangal Singh? बताइएगा कौन से महाराजा थे जिनके द्वारा ये आपके हाथी दांत पर चित्र बनाए गए थे? अलवर चित्र शैली के वो कर, कौन से कलाकार थे जिन्होंने महाराजा मंगल सिंह के समय हाथी दांत पर चित्र किया था? Who was the artist of Alwar painting style who made sub, uh, subtle paintings on the surface of ivory during the time of Maharaja Mangal Singh? Ram Gopal and Jagmohan, Moolchand and Udayram, Jamna Das and uh, Salim uh, Salim Tai, Nandram और शिवदान सिंह। फटाफट से बताओ भाई। हम्म, इक्यावन में बी, इक्यावन में सी, इक्यावन में सी।
सर सुबोध गुज्जर की सुनो। अरे भाई मैं तो सबकी सुन लूंगा, लेकिन सुबोध गुज्जर को पता है कि अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है या कोई कुछ और है तो उत्कर्ष का सपोर्ट है, उस पर बात करें। यहाँ पर मैं टेक्निकल प्रॉब्लम सुनूं या आपको पढ़ाऊं, आप खुद ही बता दीजिए, आप खुद ही कमेंट करके बता दीजिए कि भाई हमारी टेक्निकल कोई दिक्कत आ जाती है कभी कभार नेटवर्क की वजह से कहीं पर आ जाती है, या कोई मान लीजिए पीडीएफ नहीं मिली, कोई कुछ नहीं मिला, कोई मिस हो गया, कोई वीडियो नहीं मिला, तो वो मैं आपको या यूट्यूब पर लाइव के माध्यम से बताऊं या आपको आपके प्रश्नोत्तरी बताऊं, क्योंकि वो दिक्कत तो एक व्यक्ति की है पर्टिकुलर, बाकी सबके जो आप 1500-2000 आदमी लाइव देख रहे हैं उनकी जो समस्या है पढ़ना है, उनका मुख्य काम है पढ़ना, और एक व्यक्ति की टेक्निकल वो प्रॉब्लम है तो उसको लेकर आपको चिंतित नहीं होना। या आप बता दो कि उनकी सुन ली जाए, उनकी सुन ली जाए। फटाफट से बताओ। यहां पर बी उत्तर ज्यादातर बता रहे हैं, कुछ ए भी बता रहे हैं, कुछ बी बता रहे हैं, ज्यादातर बी बता रहे हैं। बिल्कुल ऐसे चित्रकार थे, मैंने पहले ही बताया था मूलचंद ने हाथी दांत पर चित्रण किया था। Option B is the correct answer of following question. Option B is the जो है बी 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 सी बिल्कुल सही है, बी उत्तर बता रहे हैं, बी उत्तर इसका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। हाँ ओके ओके डन डना डन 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 डना डन डन। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, सूची एक को सूची दो से बताओ क्या करना है, सुमेलित करना है। सूची एक का सूची दो से क्या करना है, सुमेलित। हाँ B C B C जी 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 बिल्कुल। देवनारायण जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया, रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल नवमी, वीर फत्ता जी का मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी, तेजा जी का मेला भाद्रपद शुक्ल दशमी। बस कॉमन सेंस का प्रश्न है, कॉमन सेंस का प्रश्न है, फटाफट से बता दीजिएगा, फटाफट से बता दीजिएगा उत्तर क्या होगा। अंग्रेजी में भी match the list first and second, ये आप हिंदी में ही समझ ले तो अच्छा रहेगा। हम्म बावन में ए बता रहे हैं ज्यादातर, कुछ बी बता रहे हैं, ए बता रहे हैं, बी बता रहे हैं, सी बता रहे हैं। सराड़ा किला, हाँ मेवाड़ का काला पानी, सराड़ा का किला कौन सा कहलाता है, जो है मेवाड़ का काला पानी, ए। ठीक है, चेक कर लेते हैं भाई। इस प्रकार के प्रश्न तो आप जब भी परीक्षा में दिखे तो आपको बड़ा खुश होना चाहिए। देखो मुझे कुछ भी नहीं आता लेकिन मुझे रामदेव जी का मेला आता है। कब आता है? भाद्रपद शुक्ल द्वितीया, बाबारी बीज। भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को रामदेव जी का मेला बढ़ता है, बाबारी बीज कहलाती है। यानी जहां पर दो नंबर है उसके आगे एक आएगा, चाहे दुनिया इधर उधर हो जाए।
दो के आगे एक आएगा तो दो के आगे एक ये रहा, यहां पर भी नहीं है, यहां पर भी नहीं है, इसको भी उड़ा दिया। तो मुझे तो केवल रामदेव जी का मेला आता था, लेकिन मेरे अंदर कौन सा सेंस था, कॉमन सेंस था, और मैंने सही बता दिया कि इसका उत्तर ए होगा। अब कोई दिक्कत ही नहीं है। रामदेव जी के मेले के बाद में तेजा जीरा मेला, कोई भादवारी दशमी, भाद्रपद शुक्ल दशमी, यानी आपका जो चार नंबर है वहां पर तीन नंबर आना चाहिए, चार नंबर जो है वहां पर तीन नंबर आना चाहिए। देव नारायण जी का मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी और फत्ता जी का मेला भाद्रपद शुक्ल नवमी। तो इसको एक बार मिला देते हैं वापस से। देवनारायण जी का मेला हो जाएगा एक में आपका तीन नंबर, बी में बताओ क्या हो जाएगा एक नंबर, आपका सी में हो जाएगा दो नंबर, और डी में बताओ क्या हो जाएगा भाद्र, अच्छा भाद्रपद शुक्ल सप्तमी नहीं, तेजा जी का दसवीं करो भाई, तभी तो मैंने सोचा कहां से हो गया गड़बड़। तो आपका देवनारायण जी का हो गया सप्तमी, रामदेव जी का एकादशी, फत्ता जी का कौन सा हो जाएगा नवमी, और तेजा जी का दसवीं। तो कोई दिक्कत ही नहीं आ रही। तीन एक दो चार, तीन एक दो चार कौन से में आ रहा है? ऑप्शन ए में आ रहा है, ऑप्शन ए ए में आ रहा है। फटाफट से, हाँ सर तेजा जी की कास्ट से था, अच्छा बी बी सर मेरा कमेंट दिख रहा है क्या? प्लेजर में कमेंट दिख रहा है क्या? हाँ दिख रहा है। महेश चौधरी आपका क्यों नहीं दिख रहा? सबका दिख रहा है। तेजा दशमी बिल्कुल नाम से ही स्पष्ट था, तो ये आपका इंग्लिश ट्रांसलेट था। नेक्स्ट, वर्ष सोलह सौ अट्ठाईस में मेवाड़ में रागमाला चित्रांकन किसने चित्रित किया था? रागमाला हीराराम, उदयराम, साहबेदीन। ये साहबेदीन नहीं है, शहाबुद्दीन है, शहाबुद्दीन है। और Manohar, in year of 1628 AD वो painted the Ragmala painting in Mewar. Mewar में रागमाला, रागमाला का चित्रण किसने किया? देखते हैं इसमें कौन-कौन विद्यार्थी सही और सटीक उत्तर बता रहे हैं। थ्री में सी उत्तर आ रहा है, तो बिल्कुल आपका जो सही और सटीक उत्तर होगा वो होगा शहाबुद्दीन या शहाबुद्दीन। लेकिन मित्रों मुझे एक परीक्षा में याद आ रहा है कि शहाबुद्दीन के स्थान पर नूरदीन ऑप्शन में आ गया था। तो नूरदीन ने हालांकि पंचतंत्र का चित्रण किया था, लेकिन शहाबुद्दीन के सहयोग में एक नूरदीन और भी हो सकता है, यह भी आपको ध्यान में रखना है। शहाबुद्दीन है, साहिब राम नहीं है। अरे साहिब राम तो कौन है? साहिब राम कहां के चित्रकार है? साहिब राम आपके चित्रकार मूलतः ध्यान रखना जयपुर चित्र शैली के हैं, जिन्होंने ईश्वरी सिंह का आदमकद चित्र बनाया था। ईश्वरी सिंह का आदमकद चित्र बनाया था। ऑप्शन सी यहां पर ठीक उत्तर होगा।
नेक्स्ट, अजमेर में एक संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया जिस पर आगे चलकर कुतुबुद्दीन ऐबक ने ढाई दिन का झोंपड़ा बनवाया। रिक्त स्थान पर निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उपयुक्त है? पृथ्वीराज तृतीय, अजय राज चौहान, चंद्रसेन, चंद्रसेन नहीं है चंद्रसेन, चंद्रसेन के अलावा विग्रहराज चतुर्थ। Built a Sanskrit school in Ajmer on which Qutubuddin Aibak built a ढाई दिन का झोंपड़ा later. Which of the following option is suitable for the blank space? यहां पर रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द कौन सा होगा? सीधा सा प्रश्न है, यानी ढाई दिन रा झोंपड़ा जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किस स्थान पर बनाया था? तो यहां पर करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, विग्रहराज चतुर्थ। विग्रहराज चतुर्थ ने इसका निर्माण करवाया था संस्कृत पाठशाला। कहते हैं कि एक नासिक में, उज्जैन में कुछ पाठशालाएं बनी थी, उन्हीं की तर्ज पर यहां पर बना था, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक ने यहां पर तुड़वा करके अढ़ाई दिन का झोंपड़ा बना दिया, जिसे राजस्थान की पहली मस्जिद कहते हैं। सोलह खंभों का महल और राजस्थान की पहली मस्जिद अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कहते हैं, जिसका वास्तुकार था अबू बक्र। अबू बक्र जो है इसके वास्तुकार का नाम हुआ करता था। ऑप्शन डी यहां पर आपका ठीक उत्तर होगा। चलो अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित युग्मों में से सही युग्म को चिन्हिएगा। सोनार किला जालोर का किला, स्वर्णगिरी जैसलमेर का दुर्ग, गढ़ बीटली तारागढ़ बूंदी। ए, बी और सी तीनों ही युग्म गलत है। बताइएगा, choose the correct one from the following pairs. Sonargarh Jalore fort, Swarnagiri Jaisalmer fort और आपका गढ़ बीटली तारागढ़ बूंदी, इनमें से कौन सा युग्म जो है सही है? सही युग्म का चयन आपको करना है, फटाफट से बताइएगा। हम्म, सी सही है, सी सही है। अरे सोनार किला जालोर दुर्ग नहीं है, ये तो गलत है। सही युग्म का चयन करना है। सोनार किला किसको कहते हैं? गढ़ दिल्ली, गढ़ आगरा, अधगढ़ बीकानेर, भलो चिणायो भाटिया, गढ़लो जैसलमेर। घोड़ा कीजे काट का, पग कीजे पाषाण, शरीर राखे बख्तर बंद, जे पहुंचे जैसान। क्या कहा था कि गढ़ दिल्ली, गढ़ आगरा, अधगढ़ बीकानेर, भलो चिणायो भाटिया, गढ़लो जैसलमेर। वो तो सोनार किला जैसलमेर को कहते हैं। स्वर्णगिरी जैसलमेर उल्टा लिख दिया रे, स्वर्णगिरी कहते हैं, स्वर्णगिरी तो जालोर को कहते हैं, और गढ़ बीटली तारागढ़ बूंदी नहीं कहते।
गढ़ बीट ली तो तारागढ़ अजमेर को कहते हैं। कदाचित तारागढ़ अजमेर भारत का प्रथम गिरी दुर्ग था हरविलास शारदा। राजस्थान का जिब्राल्टर तारागढ़ अजमेर विशप हेबार, अरावली का अरमान, राजस्थान का हरदे, राजपूताना की कुंजी, राजस्थान का मध्य दुर्ग तारागढ़। यानी ए बी सी तीनों ही रॉन्गली मैचेड है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर होगा। जिन्होंने भी डी बताया उन सबको बिल्कुल सही और सटीक उत्तर ए होगा। Next question on the screen, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। पृथ्वीराज विजय जयानक भट्ट, हरि विजय गंगाराम भट्ट, हरिभूषण जय-, जयदेव, नाथ चरित्र मान सिंह। उपयुक्त युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तीन और चार, दो और तीन, एक और दो, एक और चार। फटाफट से बताइएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। Consider the following pairs, Prithviraj Vijay Jayanak Bhatt, Hari Vijay Gangaram Bhatt, Haribhushan Jaydev, Nath Charitra Man Singh. Which of the above pairs is the correctly matched? कौन सा पेयर जो है आपका सही मैच खा रहा है? फटाफट से आपको इसका उत्तर बताना है। हिंदी में देख लो भाई। छप्पन नंबर का प्रश्न है, युग्मों पर विचार करना है, सरल सा प्रश्न है। हाँ, एक और चार सही है, क्या बात है। देखो पृथ्वीराज विजय जयानक भट्ट बिल्कुल ठीक है, हरि विजय गंगाराम भट्ट गलत है, हरिभूषण गलत है, नाथ चरित्र मान सिंह राठौड़ नाथ संप्रदाय के, तो यहां पर एक और चार, एक और चार आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। हाँ, एक और चार आपका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, क्षत्रियों एवं उसके स्थलों के साथ सूची एक एवं सूची दो को सुमेलित करना है। गेटोर जोधपुर, छत्र विलास बाग जैसलमेर, बड़ा बाग जयपुर, जसवंत थड़ा कोटा। मुझे लगता नहीं है कि इस प्रश्न में आपको कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात आएगी, दिखने में ही बड़ा है और ऐसा प्रश्न जो कि आपको युग में सुमेलित करने का प्रश्न हो उसमें तो किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आनी ही नहीं चाहिए। क्षत्रियों और उसके स्थलों के साथ सूची एक एवं सूची दो को सुमेलित कीजिएगा। इसका इंग्लिश वर्जन भी देख लीजिएगा, Match the list first and list second with chhatri and its location. Gaitor Jaipur, Chhatravilas Jaisalmer, Bada Bagh Jaipur और जसवंत थड़ा कोटा। देखो इस प्रकार के प्रश्नों में कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। एक तरफ आप ए बी सी और डी लिख लीजिएगा। अब देखो गेटोर की छत्रियां नहीं आता, मुझे तो नहीं आता, नहीं आता तो कोई भी दिक्कत नहीं, लोड लेना ही नहीं है, नो टेंशन, फ्री माइंड। छत्र विलास तो गुरुजी कौन नहीं आवे, नहीं आवे तो कहीं होगो, कुछ नहीं हुआ। बड़ा बाग गुरुजी बड़ा पाव तो सुना, बड़ा बाग नहीं आता, नहीं आता तो छोड़ दे। हाँ ओ आपनो जसवंत थड़ो, जसवंत थड़ो मारे जोधाणा में, जसवंत थड़ा जी ने राजस्थान रो ताजमहल कहवा, राजस्थान का ताजमहल कहलाता जसवंत थड़ा, जिसका निर्माण 1899 AD to 1906 AD which matched by the Sardara Singh. बताओ सरदार सिंह के द्वारा अपने पिता जसवंत सिंह द्वितीय की स्मृति में जसवंत थड़ा का निर्माण करवाया था, जो कि जोधपुर में लोकेटेड है, जोधपुर में स्थित है, जिसे राजस्थान का ताजमहल कहते हैं। देखो ए बी सी डी लिखा, यानी डी के आगे एक आएगा, डी के आगे एक आएगा, डी के आगे एक आएगा, दोनों काट दिए, या तो उत्तर ए होगा या उत्तर सी होगा। फिफ्टी फिफ्टी चांस है। अकड़म बकड़म बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरा सौ कर दूं क्या? अकड़म बकड़म बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरा सौ लगा दूं सी? नहीं, ऐसी गलती करनी नहीं है। बड़ा बाग जैसलमेर, यानी सी के आगे दो आएगा, सी के आगे दो। इस बार तो गुरुजी भयंकर ही फंसा दिया इसने, यहां से भी सोल्व नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, नहीं हो रहा तो अब क्या करें? अब तो गुरुजी गेटोर जयपुर में, यानी ए के आगे तीन, ए के आगे या चार है, हटा हटा, ये रहा आपका option A is the correct. अगर अकड़म बकड़म करता तो बताओ कौन सा आता? सी आता, और सी आता तो माइनस मार्किंग हो जाती। उत्तर क्रमांक ए आपका यहां पर बिल्कुल सही और सटीक उत्तर ए होगा। चलो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। भारतीय चित्रकला की मोनालिसा का चित्रण किसके द्वारा किया गया? Nagaridas, Nihal Chand, Sahibuddin, Manohar. The Mona Lisa of Indian paintings was created by Nagaridas, Nihal Chand, Sahibdan और मनोहर। बताइएगा the Mona Lisa of Indian painting was created by, किसके द्वारा इस मोनालिसा का चित्रण किया गया था? हाँ बी बी अकड़म बकड़म करते तो गलत हो जाता। उमा जी बिल्कुल सही कह रही हो आप, बिल्कुल गलत हो ही जाता। अरे भाई भारत की मोनालिसा बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले तो इस मोनालिसा का झंझट देखते हैं क्या है, कौन है मोनालिसा। अरे मोनालिसा इटली की एक पेंटिंग है। मोनालिसा इटली की एक बताओ क्या है, पेंटिंग है। मोनालिसा इटली की पेंटिंग है और मोनालिसा जो इटली की पेंटिंग है, इस पेंटिंग को बनाया किसने था? लियोनार्डो दा विंची ने, लियोनार्डो दा विंची। विश्व की सबसे सुंदर जो आपकी मानी जाती है पेंटिंग है, उनमें से एक पेंटिंग है मोनालिसा। एरित डिक्सन ने, एरित डिक्सन ने, एरित डिक्सन ने भारत की मोनालिसा कहा है बनी ठणी को। भारत की मोनालिसा बनी ठणी, जिस पर 5 मई 1973 20 पैसे का डाक टिकट भी जारी हो चुका है, उसका चित्र किसने बनाया था? तो आप बताएंगे किसने बनाया था? निहाल चंद, ऑप्शन बी बता रहा है क्या कोई? हाँ, निहाल चंद द्वारा। रसिक प्रिया मूल नाम, बिल्कुल। टोटल 75 चित्र बनाए थे, जिसे नागर समुच्चय कहा गया। यानी बनी ठणी के चित्रों का जो एल्बम है उसे संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? नागर समुच्चय कहा जाता है। ऑप्शन बी यहां पर आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। अग्नि नृत्य जसनाती सिद्धों द्वारा किया जाता है, राई नृत्य गुर्जरों द्वारा किया जाता है, बम नृत्य करौली का प्रसिद्ध है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? बताइएगा कौन सा कथन असत्य है। Consider the following statement. Agni dance is performed by Jasnati Siddhs, Rai dance is performed by Gurjars, Bam dance is famous on of the Karauli. Which of the above statement is are false? Only second, only third, second and third, first and third. यहां पर असत्य युग्म का चयन आपको करना है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए अग्नि नृत्य जसनाती सिद्धों द्वारा, राई नृत्य गुर्जरों द्वारा, बम नृत्य करौली के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। फटाफट से हम्म, सर लाइक एंड शेयर का बोलो। नहीं भाई, आपको अच्छी लगे तो लाइक करो, शेयर करो, नहीं लगे तो अपने आराम से मस्ती से तकिया लगा के पढ़ते रहो, मस्ती से तकिया लगा के पढ़ते रहो। फटाफट से बताओ भाई, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अग्नि नृत्य जसनातियों सिद्धों द्वारा किया जाता, राई नृत्य गुर्जरों द्वारा किया जाता, बम नृत्य करौली का प्रसिद्ध है। उपयुक्त में से कौन सा कथन असत्य है? केवल दो, केवल तीन, दो और तीन, केवल एक और तीन। डी बता रहे हैं भाई, डी बता रहे हैं, कई लोग डी बता रहे हैं। हाँ, डी बी डी बी, अच्छा बी डी बी, क्या बात है, क्या बात है। हाँ, बम भरतपुर का है, ठीक है, चेक कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अग्नि नृत्य जसनाती संप्रदाय के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। इसका अर्थ क्या हुआ? कौन सा कथन असत्य है? यानी एक नंबर तो असत्य नहीं है, एक नंबर असत्य नहीं है, इसका अर्थ है ऑप्शन है डी तो इसका उत्तर नहीं होगा, इसको तो काट दो। एक तो सत्य है, नेक्स्ट, राई नृत्य गुर्जरों द्वारा नहीं रे, अभी अभी बताया था गौरी नृत्य का ही दूसरा नाम कौन सा नृत्य होता है? राई। एग्जामिनर की शरारत देखो आप, शरारत देखी, गौरी नहीं दिया राई दिया, नेजा नहीं देकर खेल दिया था, थोड़ी देर पहले देखा था, नेजा नहीं देकर के खेल दिया था। ऐसी शरारत हर परीक्षा में होती है। कल आरपीएससी ने सब इंस्पेक्टर के पेपर में शरारत की थी, आपको करंट का एक प्रश्न था, कोई वो सारी सी बांदला जिसका उत्तर था करंट में, चारों ही ऑप्शन सारी सी शर्मा, सारी सी बांदला, चारों ऑप्शन इस प्रकार के दे रखे थे। तो गौरी या राई नृत्य ये तो भील जाति का प्रमुख नृत्य है, और बम नृत्य अलवर भरतपुर का। बम नृत्य तो कहां का प्रसिद्ध है? अलवर भरतपुर का। जबकि ये असत्य, ये भी असत्य, दो और तीन कौन बता रहा था रे? ऑप्शन सी जो भी बता रहा था उनका सबका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। Next, consider the following statement, इस पर तो कंसीडर कर ही लिया आपने। जहांगीर द्वारा निर्मित दौलत बाग और शाहजहां द्वारा निर्मित बाहरे दरी किस झील के किनारे अवस्थित है? Gap Sagar, Ana Sagar, Jaisamand, Fateh Sagar. Daulat Bagh built by Jahangir and Baradari built by Shahjahan are located at the which lake? बताइएगा बारादरी और आपके आना सागर झील किसके किनारे स्थित है? किसके किनारे स्थित है? हाँ, राई या गौरी भील कास्ट, बिल्कुल सही है, राई और गौरी जो है भील कास्ट। करौली में लांगुरिया गीत गाए जाते हैं केला देवी की आराधना में भाई। घुटकण नृत्य होता घुटनों के बल बैठ करके। फटाफट से बता दो भाई, जहांगीर द्वारा निर्मित दौलत बाग और शाहजहां द्वारा निर्मित Daulat Bagh built by Jahangir and Baradari built by Shahjahan are located at which lake? कौन सी झील के किनारे ये आपकी स्थित है? गेप सागर नहीं, गेप सागर कहां पर है? डूंगरपुर में। यहां पर कालीबाई का स्मारक है रे। किसका स्मारक है? कालीबाई का स्मारक। राजस्थान में साक्षरता की देवी, राजस्थान में साक्षरता देवी किसको कहते? कालीबाई को कहते हैं। जयसमंद नहीं, मीठे पानी की सबसे बड़ी कृत्रिम झील राजस्थान की। नेक्स्ट, फतेह सागर शोर वेदशाला यहां पर स्थित है, इसके किनारे मानसून पैलेस बंसदरा पहाड़ी पर स्थित फतेह प्रकाश महल यानी जो मानसून पैलेस जिसे अपन कहते हैं वो इसके किनारे स्थित है। सज्जनगढ़ पैलेस जिसे आप कह सकते हो, उदयपुर की मुकुटमणि जिसे आप कह सकते हो, वाणी विलास जिसे आप कह सकते हो। Ana Sagar is the correct. Ana Sagar झील का निर्माण अन्ना जी यानी अर्णोराज के द्वारा चंद्रा व बांडी नदी के पानी को रोककर करवाया गया था। किस नदी के पानी को रोककर करवाया गया था? चंद्रा व बांडी नदी के पानी को रोक करके करवाया गया था। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा।
Next question on the screen, Dhingla Bhidaria Nathdwara है। मेवाड़ में प्रचलित तांबे के सिक्के, मेवाड़ की दरी पट्टियों के नाम, मेवाड़ की ओढ़नियों के नाम, मेवाड़ के राजस्व करों के नाम। Dhingla, Bhidaria, Nathdwaria are copper coins prevalent in Mewar, names of the Mewar kidri belts, names of the odhnis of Mewar, name of the revenue taxes of Mewar. बताइएगा यहां पर ढीगला, भिडारिया, नाथद्वारिया क्या है? Copper coins prevalent in Mewar, names of Mewar kidri belts, names of odhnis of Mewar, names of revenue taxes of Mewar. Mewar में प्रचलित राजस्व करों के नाम बताइए कौन सा होगा? हाँ, चंद्रा और बांडी नदी को रोक करके बनाया गया था। A B C, A A, क्या बात है, ए और बी ज्यादा उत्तर आ रहा है। बिल्कुल, मेवाड़ में प्रचलित तांबे के सिक्कों के नाम थे, तो जिन्होंने भी ए उत्तर बताया है उन सब का सही और सटीक उत्तर होगा। यहां पर आपको ध्यान रखना, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है। यहां पर जो सिक्कों का अध्ययन है, डेंगला, बिडरिया, नाथद्वारा में आपको ध्यान रखना है सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है। अगर आप सिक्कों के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो study of coins is called numismatic. सिक्कों के बारे में अध्ययन करना न्यूमोस्मेटिक कहलाता है। और यहां पर मेवाड़ में प्रचलित तांबे के सिक्के, सिक्कों के अलावा शिलालेखों का अध्ययन करना एपिग्राफी, तो उत्तर यहां पर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? गुण भाषा हेम कवि, राव जेतसी रो छंद, बिट्टू सुजा, हाला झालारी कुंडलियां, ईसरदास बारट, महादेव पार्वती री valley, Shivdas garden. Which of the following pair is not correctly matched? Text and others एक तरफ लिख रखे हैं, लेखक लिख रखे हैं, फटाफट से बताइएगा इसमें आपका सही और सटीक उत्तर कौन सा होगा। गुण भाषा हेम कवि, राव जेतसी रो छंद, बिट्टू सुजा, हाला झालारी कुंडलियां, ईसरदास बारट, मालदेव महादेवरी वैली। यहां पर आपका सही उत्तर कौन सा होगा, फटाफट से बताइएगा।
हाँ, यहां पर डी उत्तर बता रहे हैं, कुछ कुछ डी उत्तर बता रहे हैं। हाँ डी बिल्कुल, सयाजी झूला यहां पर। हाँ देखो गुण भाषा हेम कवि ने लिखा था, राव जैतसीरो छंद बिट्टू सुजा ने लिखा था। तो भाई जैतसीरो छंद जो बिट्टू सुजा ने लिखा है उसमें एक बात यह भी याद रख लेना, बीकानेर के शासक राव लुणकरण को कलयुग का कर्ण की संज्ञा इसी में दी गई है। हाला झालारी कुंडलिया ईसरदास बारट, महादेव पार्वती रिवेला शिवदास गाडण ने नहीं लिखा है, सैया जी ने लिखा है। ये आपको विशेष रूप से याद रखना है। सैया झूला ने लिखा है। किसने लिखा है? सैया झूला ने। महादेव पार्वती रिवेला सैया झूला इसका सही उत्तर होगा। D is the correct answer. यानी कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आपका डी जो युग्म है वो सुमेलित नहीं होगा। Next question on the screen, Pashupat संप्रदाय से संबंधित गुरु विश्व रूप का उल्लेख मिलता है, बताओ कहां से मिलता है? पाशुपात संप्रदाय से संबंधित गुरु विश्व रूप का उल्लेख मिलता है। हर्ष पर्वत का शिलालेख 1975 ईस्वी, रणकपुर प्रशस्ति चौदह सौ उनचालीस ईस्वी, बिजोलिया अभिलेख ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी, सारणेश्वर प्रशस्ति नौ सौ पैंतीस ईस्वी। The mention of Guru Vishwarup related to Pashupat sect is found in, बताइएगा हर्षनाथ पर्वत का शिलालेख या आपका उत्तर होगा रणकपुर प्रशस्ति, कौन सा इसका सही और सटीक उत्तर होगा, इसका चयन अपने को करना है। तो देखिएगा हर्ष पर्वत शिलालेख में, रणकपुर में शिलालेखों का अध्ययन मैंने आपको बता ही दिया क्या कहलाता है, शिलालेखों का अध्ययन कहलाता है एपिग्राफी। पाशुपात संप्रदाय से संबंधित जानकारी कहां से? हर्ष पर्वत प्रशस्ति 1975 एडी, रणकपुर प्रशस्ति चौदह सौ बत्तीस, चौदह सौ बत्तीस नहीं चौदह सौ उनचालीस है ये, ग्यारह सौ सत्तर और आपके सारणेश्वर। यहां पर कौन बता रहा है? डी बता रहा है वे, बिल्कुल डी सौ प्रतिशत इसका सही उत्तर बता रहे हैं। तो जो डी बता रहे हैं उन सब का उत्तर गलत है। हर्ष पर्वत का शिलालेख जिन्होंने भी बताया है, ए उत्तर जिन्होंने भी बताया है, मुझे लगा नहीं है किसी ने सही उत्तर बताया है क्या, बिल्कुल गलत उत्तर बता रहे हैं अधिकांश। हर्ष पर्वत का शिलालेख है, यहां से गुरु विश्व पर्वत की क्या मिलती है जानकारी, 975 ईस्वी का जो शिलालेख है। A is the correct answer of following question. 64 का प्रश्न क्रमांक ए जो होगा वही आपका सही उत्तर होगा। अरे रणकपुर प्रशस्ति में बप्पा रावल और काल भोज को अलग अलग बताया गया है।
आपसे पूछ ले भाई, अपन पढ़ते आए हैं कि बप्पा रावल का मूल नाम क्या था, तो आप बताओगे बप्पा रावल का मूल नाम काल भोज था। लेकिन वह प्रशस्ति कौन सी है जिसमें बप्पा रावल और काल भोज को अलग-अलग बोला गया है कि बप्पा रावल और काल भोज अलग-अलग है, वो प्रशस्ति है रणकपुर प्रशस्ति। बिजोलिया अभिलेख, यहां पर चौहानों को गोत, वत्स गोत्रीय ब्राह्मण, चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया है, ये भी ध्यान रखना। चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया है। चौहान जो है इनकी उत्पत्ति कहते हैं कि वत्स गोत्रीय ब्राह्मणों से हुई थी। कौन सा शिलालेख कहता है? बजोल, बिजोलिया। चौहानों के बारे में जानकारी देता है। कई शहरों के नाम जैसे नागदा को नागदरा बताता है, दिल्ली को दिल्ली का, नागौर को ऐ छत्रपुर, ऐसे कई नाम। और डोली भूमि यानी भूमि दान की जानकारी भी बिजोलिया अभिलेख से। तो उत्तर ए जिन्होंने बताया है उनका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर ए है। चलो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। जोधपुर महाराजा अभय सिंह और सर बुलंद खां के बीच हुए अहमदाबाद युद्ध का आंखों देखा वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तारीख ए अलाई, हमीर महाकाव्य, Raj Rupak, Vansh Bhaskar. In which book is the description of the Ahmedabad war between Jodhpur Maharaja Abhay Singh and Sir Buland Khan found? In which book is the description of Ahmedabad war between Jodhpur Maharaja Abhay Singh and Sir Buland Khan found? Tarikh e Alai, Hamir Mahakavya, Raj Rupak और वंश भास्कर। फटाफट से बताइए इसका उत्तर क्या होगा। हम्म, सर क्लास कितना तक चलेगी? क्लास चलेगी दस बजे तानी। क्लास कितने बजे तक चलेगी? दस बजे तानी क्लास चलेगी भाई। तो सी और ए, हम्म, राज रूपक, बहुत ही बढ़िया। तारीख ए अलाई ज्यादातर बता रहे हैं, कुछ राज रूपक भी बता रहे हैं। तारीख ए अलाई में आंखों देखा वर्णन कहां से मिलता है रे, कहां से मिलता है? अरे भाई हमीर महाकाव्य नहीं, किसने लिखा था? नयन चंद्र सूरी ने लिखा था, नयन चंद्र सूरी ने लिखा था। तारीख ए अलाई नहीं। वंश भास्कर है, सूर्यमल मिश्रण, सूर्यमल मिश्रण हिंडोली बूंदी 1815 में जन्म हुआ था। बूंदी राज्य की वंशावली या बूंदी राज्य का विस्तृत इतिहास इसमें मिलता है। वीरभान द्वारा रचित राज रूपक, इसमें बुलंद खां और अहमदाबाद में जोधपुर महाराजा अभय सिंह के युद्ध का वर्णन मिलता है। तो सी जिन्होंने भी बताया है उन सब का सही और सटीक उत्तर है, बाकी सबका उत्तर गलत है। Option C is the correct answer.
अगलो प्रश्न, बीकानेर शासक करण सिंह किस कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? जहांगीर शाहजहां, शाहजहां औरंगजेब, अकबर जहांगीर, औरंगजेब शाहजहां। बताइएगा, Bikaner ruler Karan Singh was a contemporary of which Mughal emperors? बताओ किसके समकालीन थे, किसके समकालीन थे? तो आपको यहां पर किसी भी प्रकार का डाउट मुझे लगता नहीं होना चाहिए, फटाफट से बताइएगा। हाँ, मेरे 300 प्लस नंबर बन रहे हैं, बहुत बढ़िया उसु सिंवर बन रहे हैं तो बना नहीं है, फटाफट से बता दीजिए। हम्म, हाँ, कॉमन सेंस का प्रश्न है, कॉमन सेंस का प्रश्न है। अरे भाई करण सिंह, मुझे आप बताओ इसमें आ, सर क्लास क्या डेली होगी क्या आपकी? कोशिश करेंगे, आज तो आराम से मस्ती से पढ़ो। अरे भाई करण सिंह कौन थे? अपन अच्छी तरीके से जानते हैं कि करण सिंह बीकानेर के शासक थे, जिन्होंने मतीरे की राड़, जिन्होंने मतीरे की राड़ लड़ी थी। बताओ लड़ी कि नहीं लड़ी? ये तो सबको पता है ना। नागौर के शासक करण सिंह, नागौर के शासक अमर सिंह और बीकानेर के शासक के करण सिंह के बीच, नागौर के अमर सिंह और बीकानेर के करण सिंह के बीच 1644 ईस्वी में मतीरे की राड़ लड़ी गई थी। अब यह तो तय हो गया कि करण सिंह 1644 ईस्वी में बीकानेर का राजा था, और बीकानेर का राजा था तो 1644 में मुगल बादशाह कौन था? अरे जहांगीर था क्या? अरे जहांगीर था क्या? जहांगीर नहीं था 1644 में, जहांगीर तो नहीं था, तो उत्तर होगा क्या? नहीं होगा। अकबर 1605 में मृत्यु हो गई थी, था क्या? नहीं था। बताओ कौन था? शाह आलम कहां से आ गया? औरंगजेब 1600 बाद में था, शाहजहां था और औरंगजेब बाद में आया था। शाहजहां 1627 से 1658 तक कौन था? शाहजहां बी उत्तर होगा। बस थोड़ा बहुत कौन सा सेंस लगाना है, कॉमन सेंस लगाना है। उत्तर आपका बी इसका सही और सटीक उत्तर होगा। शाहजहां और औरंगजेब, शाहजहां और औरंगजेब इसका सही उत्तर होगा। कौन सा कूट सही सुमेलित नहीं है? आ, आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय शासक दे रखे हैं, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है ये आपको चेक करना है। Dholpur Shambhu Singh, Karauli Madanpal Singh, Banswara Laxman Singh, Kota Ram Singh. Which code is not correctly matched? अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन के राजाओं के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? धौलपुर शंभू सिंह, करौली मदनपाल, बांसवाड़ा लक्ष्मण सिंह, कोटा राम सिंह सेकेंड। कौन सा नहीं है फटाफट से बताओ भाई। हाँ हम्म, सर शीश महल का निर्माण, कौन से शीश महल? जयपुर वाले की बात कर रहे हो तो बिहारी मल, बिहारी मल ने तो बनवाया था सामोद का महल, उसके अंदर शीश महल का निर्माण शिव सिंह ने करवाया था भाई। बी ए ए ए, हाँ जो ए बता रहे हैं वो साथ में नाम भी बताना, कौन था धौलपुर वाले एक राजा का नाम। बिल्कुल ए बता रहे हैं, लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर के थे, बिल्कुल थे लक्ष्मण सिंह जी डूंगरपुर के शासक थे क्या? देखते हैं कुछ ए बता रहे हैं, डी बता रहे हैं, ए और डी, ए और डी। हाँ लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर के शासक, लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर के शासक थे, बांसवाड़ा के शासक लक्ष्मण सिंह यहां पर पूछ रहे हैं। ए 67 में ए ज्यादा आ रहा है, कुछ डी भी बता रहे हैं कि लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर के शासक थे। अच्छे से चेक कर लेना, अच्छे से चेक कर लेना। बांसवाड़ा में भी लक्ष्मण सिंह जी थे, डूंगरपुर में भी लक्ष्मण सिंह जी थे, धौलपुर में शंभू सिंह जी नहीं थे, धौलपुर में भगवंत सिंह जी थे। ये आपका उत्तर गलत होगा, क्योंकि लक्ष्मण सिंह वो याद आ जाते हैं, अरे वो लक्ष्मण सिंह कब थे? डूंगरपुर के शासक राजस्थान एकीकरण के समय, याद करो रास्ता पाल कांड, रास्ता पाल कांड के समय डूंगरपुर के महारावल कौन थे? लक्ष्मण सिंह थे। तो यहां पर धौलपुर के शासक जो थे जिनका नाम था भगवंत सिंह। एक आपको बड़ी रोचक बात बता देता हूं, राजस्थान का वह स्थान, राजस्थान का वह स्थान जहां पर, राजस्थान का वह स्थान जहां पर क्रांति करने वाले क्रांतिकारी भी राजस्थान से बाहर के थे और क्रांति को दबाने के लिए, क्रांतिकारियों को हराने के लिए जो सेना आई थी वो भी बाहर की थी, लेकिन स्थान था राजस्थान का। बताओ वो स्थान कौन सा है जहां पर क्रांति करने वाले क्रांतिकारी राजस्थान के नहीं थे, बाहर से लोग आए और राजस्थान में क्रांति की, और इस क्रांति को दबाने के लिए जो सेना आई थी वो भी राजस्थान की नहीं थी, बाहर से आई थी। यानी दोनों क्रांतिकारी और सेना बाहर की थी, लेकिन स्थान राजस्थान का था, वो स्थान भी धौलपुर था। वो आपको ध्यान रखना है, धौलपुर था। ऑप्शन ए यहां पर ठीक उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है? खालसा भूमि राजा के नियंत्रण में होती थी, जागीरी भूमि पर जागीरदार का पैतृक नियंत्रण होता था, चारणे चरणोत भूमि पर राजा का नियंत्रण होता था, इनमें से कोई नहीं। Which of the following statement is not correct? Khalsa land was under the control of the king, the Jagirdar had ancestral control over the Jagir land, the king had control over Charnot land, none of these. उपयुक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है? फटाफट बताओ भाई। हाँ, ग्वालियर और पंजाब से बिल्कुल धौलपुर है। हाँ, वो स्थान धौलपुर है जहां पर क्रांति करने वाले सैनिक तो ग्वालियर के थे और जो सेना आई थी वो पटियाला से आई थी। और पटियाला बताओ कहां पर पड़ता है भाई? पंजाब में पड़ता है। तो यहां पर आपका सही उत्तर कौन सा होगा? सी और बी ज्यादा उत्तर आ रहे हैं।
सी और बी ज्यादा उत्तर। देखो खालसा भूमि, खालसा का अर्थ होता है जिस पर सीधा केंद्रीय नियंत्रण हो, यानी राजा का नियंत्रण है, यह तो बिल्कुल सही है। जागीर भूमि पर जागीरदार का पैतृक नियंत्रण होता था, बिल्कुल जागीरदार का बेटा जागीरदार, जागीरदार का बेटा जागीरदार, पैतृक नियंत्रण होता था। चरणोत भूमि पर राजा का नियंत्रण नहीं होता था। ये तो चरने के लिए गोचर भूमि, खाली भूमि जो टैक्स रहित भूमि थी वो होती थी चरणोत भूमि। तो कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन सी जो होगा वो आपका यहां पर सही नहीं होगा, ये ध्यान रखना। Option C is the correct answer of following a question. बिल्कुल मोना मीना, महेंद्र यादव, मंजू गहलोत, राजेंद्र मीना सब सही बता रहे हैं। सुमन टाडा भी सही बता रही है, राजेंद्र सिंह झाला भी सही बता रहे हैं, बिल्कुल सुनीता मीणा भी, यूनुस खान भी सही बता रहे हैं। प्रधान गुर्जर गलत बता रहा है भाई, गुर्जर भाई गलत बता रहा है। अगला प्रश्न, बाहरा कोटड़ी नामक सामंती व्यवस्था का संबंध किस राज्य से था? Amer, Marwar, Mewar, Bikaner. To which state was the feudal system named Bara Kotri? बताई गई बारह कोटड़ी व्यवस्था जो है इसका संबंध किस राज्य से था? आमेर से था, मारवाड़ से था, मेवाड़ से था या बीकानेर से था? To which state was the feudal system named Bara Kotri reacted related to? किससे बारह कोटड़ी व्यवस्था का संबंध था? फटाफट से इस प्रश्न का जवाब दे दीजिएगा भाई। हाँ, बी सी बी सी, क्या बात है, बी ए ए। अच्छा, अरे भाई बारह कोटड़ी व्यवस्था होती क्या है? सबसे पहली बात तो बारह कोटड़ी व्यवस्था के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो बताओ कौन है? पृथ्वीराज कछावा को माना जाता है। इन्होंने अपने राज्य को बारह पुत्रों में, राज्य को बराबर भागों में विभाजित, बारह पुत्रों में राज्य को विभाजित कर दिया, बारह पुत्रों में राज्य को बांट दिया और बारह पुत्रों में समान रूप से राज्य को बांटना बारह कोटड़ी व्यवस्था कहलाई। ये करने वाले थे पृथ्वीराज कछावा। और पृथ्वीराज कछावा बताओ आपके कहां के शासक हुआ करते थे? आमेर के शासक हुआ करते थे। तो आमेर के पृथ्वीराज कछावा। अगर पूछ ले राणा सांगा, एक सरल सा प्रश्न पूछ लूं क्या, उत्तर दे दोगे क्या? एक सरल सा प्रश्न है, सरल सा प्रश्न, बताओ यस और नो, पूछू या नहीं पूछू, फटाफट बताओ भाई। इसका उत्तर तो आमेर होगा। पृथ्वीराज कछावा बारह पुत्रों में राज्यों में विभक्त, बारह पुत्रों में राज्यों में विभक्त जो करने वाले थे वो थे। तो फटाफट से बताओ भाई, पूछो या नहीं पूछूं, यस और नो में बताओ। जी सर पूछो पूछो, ओके यस सर हाँ। चलो देख लेते हैं कौन कौन सही बता रहा है। आमेर से मुझे एक शब्द याद आ गया, गेली। बताओ गेली क्या है? गेली है किसे कहते हैं गेली? ऑप्शन ए, आमेर राज्य में राजाओं के राज तिलक के समय की जाने वाली एक रिवाज। ऑप्शन बी, मारवाड़ क्षेत्र में प्रयुक्त किया जाने वाला एक व्यंग्यात्मक शब्द। ऑप्शन से मीणा जाति के युवकों द्वारा हाथ में पकड़ी गई लाठी। ऑप्शन दे भील जनजाति की महिलाओं के गले का आभूषण। देखते हैं कौन कौन इसका सही और सटीक उत्तर होगा। गेली किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए में मैंने आपको बताया आमेर राजाओं के राज्य अभिषेक के समय किया जाने वाला एक रिवाज। ऑप्शन बी में मैंने आपको बताया मारवाड़ क्षेत्र में प्रयुक्त एक व्यंग्यात्मक शब्द। ऑप्शन सी में मैंने बताया मीणा जाति के युवकों द्वारा हाथ में पकड़ी गई लाठी। और ऑप्शन डी में मैंने बताया भील जनजाति की महिलाओं के गले का एक आभूषण। यहां पर बी उत्तर ज्यादातर बता रहे हैं, बी, सी और ए बता रहे हैं। आ, बी मीणा जाति के युवकों द्वारा हाथ में पकड़ी गई लाठी को बताओ क्या कहा जाता रे? गेली कहा जाता है। ध्यान रखना, मीणा जाति के युवकों द्वारा हाथ में पकड़ी गई लाठी को क्या कहा जाता है? गेली कहा जाता है। बिल्कुल यहां पर आमेर आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बताइएगा कौन सा नहीं है। आपका बादशाह मेला ब्यावर, सेवड़िया पशु मेला तखतगढ़, अन्नकूट मेला नाथद्वारा, त्रिपुरा सुंदरी मेला आपके बताओ कहां पर हो जाएगा? त्रिपुरा सुंदरी मेला तलवाड़ा, ये हो जाएगा, सुंदरी मेला है। Which of the following pairs is correctly matched? फटाफट से बताओ भाई। आ, सर ये तो खुद ही उत्तर बदल रहा है। नहीं, लाठी फॉर मीना कास्ट, बिल्कुल खुश नसीब बनू, बिल्कुल सही बता रही है। तो फटाफट से बताओ भाई कौन सा जोड़ा जो है गलत आ रहा है, कौन सा जोड़ा गलत है आ रहा है? सत्तर में बी गलत आ रहा है, सत्तर में कुछ सी गलत बता रहे हैं, डी बी। अरे हाँ भाई सेवड़िया पशु मेला सब जानते हैं, कहां पर बढ़ता है सेवड़िया पशु मेला? बहुत प्रसिद्ध मेला है सेवड़िया पशु मेला, किसी को पता है क्या? देखो बादशाह मेला ब्यावर अजमेर, अन्नकूट मेला, भगवान श्री नाथ जी को छप्पन प्रकार के अन्नों का भोग लगाना कौन सा महोत्सव कहलाता है? अन्नकूट महोत्सव कहलाता है। और ये गोवर्धन पूजा अर्थात after then first day of Deepawali, Deepawali के पहला दिन, दीपावली के पश्चात जो पहला दिन आता है यानी कार्तिक कृष्ण एकम को गोवर्धन पूजा होती है, वो ध्यान रखिएगा। तो बताओ बादशाह फेर ब्यावर, सेवड़िया, तखतगढ़, अन्नकूट फेर नाथद्वारा और त्रिपुरा सुंदरी तलवाड़ा। तलवाड़ा बताओ कहां पर है? बांसवाड़ा। तो ये सेवड़िया पशु मेला रानीवाड़ा में बढ़ता है, ना कि तखतगढ़ में। Option B is the correct answer, ये सुमेलित नहीं है। हाँ हम्म, इंग्लिश और हिंदी अलग है। अरे तिलवाड़ा को तलवाड़ा ही बोलते हैं, तलवाड़ा बोल दो चाहे तलवाड़ा बोल दो। बांसवाड़ा में भरा जाता त्रिपुरी। अरे तलवाड़ा बांसवाड़ा में ही है भाई, तलवाड़ा कहां पर है? बांसवाड़ा में ही है। हाँ, रानीवाड़ा में भरा जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा गलत युग्म है? एक तरफ पे आपके दे रखा है कलाकार और दूसरी तरफ दे रखे हैं लोकनाट्य। Which of the following pairs is wrongly matched? Artist and folk drama, Jaydayal Soni, Tura Kalangi Khyal, Lachhiram, Kuchamani Khyal, Tej Kavi. तेज कवि जो हैं रम्मत और आपके बंसीधर भट्ट नौटंकी। बताओ कौन सा जोड़ा आपका बेमेल है भाई, कौन सा जोड़ा बेमेल है? फटाफट बताओ भाई, फटाफट से भी बताइएगा। हाँ, तो यहां पर बहुत ही बढ़िया। अरे बंसीधर भट्ट वाले के कई ए बता रहे हैं, पहले में लिख रखा है तुरा कलंगी ख्याल। अरे देखो भाई, तुरा कलंगी ख्याल को भी थोड़ा सा विस्तार से बता देता हूं। तुरा कलंगी ख्याल और तुरा कलंगी ख्याल ये राजस्थान में किस क्षेत्र की प्रसिद्ध है? आप बताएंगे तुरा कलंगी ख्याल राजस्थान में निम्बाहेड़ा, निम्बाहेड़ा के अलावा गोसुंडी और गोसुंडी के अलावा आपका नीमच। निम्बाहेड़ा और गोसुंडी तो चित्तौड़गढ़ में और नीमच एमपी में है। तुकनगीर और शाह अली दो मुस्लिम संत थे, तुकनगीर और शाह अली, उनके द्वारा ये तुरंगा, तुरा कलंगी ख्याल चलाई गई थी, जिसके प्रसिद्ध कलाकार जयदयाल सोनी थे। बिल्कुल। कुचामनी ख्याल लच्छीराम, कई बार पूछा गया है। कुचामनी ख्याल बूढ़ सुनागौर के रहने वाले थे, गुरडा मेघवाल जाति के लच्छीराम जी। ये आपका बी उत्तर होगा। तेज कवि रम्मत, बिल्कुल सही है, रम्मत यानी खेल, जैसलमेर से इसका उद्गम हुआ था रम्मत का। तेज कवि ने 1943 में एक रम्मत लिखी थी जिसका नाम था स्वतंत्र बावनी, बड़ी प्रसिद्ध रम्मत हुई थी और तेज कवि ने ये रम्मत गांधी जी को भेंट भी की थी। तो ये तो है Bansidhar Bhatt, not related to Nautanki. नौटंकी के लिए तो भूरीलाल है, बंसीधर भट्ट का संबंध है तमाशा से। बंसीधर भट्ट का संबंध बताओ किससे है? तमाशा। और तमाशा कहां का प्रसिद्ध है? जयपुर का। तो तमाशा से संबंध है। बेमेल जोड़ा आपका बताओ कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी जो है ये आपका बेमेल जोड़ा हो जाएगा, Bansidhar Bhatt Nautanki. Option D is the correct answer of following question.
Next question on the screen. जामटिया पात्र लोक भाषा में कविता बोलता है और खट खटकड़ क्या उसे दोहराता है और बीच बीच में जोकर का काम करता है। बताइएगा, खटकड़िया नहीं है, ये कुटकुड़िया शब्द होना चाहिए या खड़किया शब्द होना चाहिए, या तो कुड़कुड़िया शब्द होगा या खड़किया शब्द होगा। उसको दोहराता है और बीच बीच में जोकर का काम करता है। ये ऐसा काम कौन से पात्र में होता है? कुचामनी ख्याल में, गेर नृत्य में, गौरी नृत्य में, भवाई नृत्य में। Jamtiya recites poetry in the folk language and Khadkiya repeats its and acts as a joker in between. बताइएगा ऐसा कौन से नृत्य में होता? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या पूछा जा रहा है? Jamtiya recites poetry in folk language and Khutkudiya repeats its and acts as a joker in between. बताइए जामटिया को दोहराता है खड़किया, सी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। कुछ इसमें सी बता रहे हैं, कुछ डी बता रहे हैं। यहां पर आपका सही और जो सटीक उत्तर होगा वो ऑप्शन क्रमांक सी होगा, इन गौरी डांस। अरे भाई गौरी के बारे में मैंने आपको कई बार बताया जा चुका है। गौरी नृत्य के बारे में क्या-क्या मैंने आपको बताया है। गौरी नृत्य के बारे में आपको यह बताया गया है भील जाति का नृत्य है। कौन सी जाति का नृत्य है? भील जाति। सबसे लंबी अवधि तक चलने वाला, 40 दिनों तक भाद्रपद और आश्विन मास में चलता है। मित्रों भगवान शिव व भस्मासुर की कथा पर आधारित लोकनाट्य है। शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित लोकनाट्य है। और गौरी नाट्य में एक व्यक्ति त्रिशूल पकड़ करके खड़ा होता है। जो व्यक्ति त्रिशूल पकड़ करके खड़ा होता है अर्थात भगवान शिव का अभिनय करता है, उस व्यक्ति को पूरिया कहा जाता है। और इधर से एक पात्र आता है जोर जोर से जामटिया जामटिया कविता बोलता हुआ और खड़किया खड़किया या कुटकुड़िया कुटकुड़िया उसे दोहराता है। इधर से एक पात्र आता है एकी एकी, सामने बेकी बेकी, काली काली, गुजरी गुजरी, इसके पात्र होते हैं। ऑप्शन सी जो होगा वो यहां पर आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। Next question on the screen, निम्नलिखित में से किन को भौगोलिक संकेतक प्राप्त हो चुका है? मकराना मार्बल, जो Jalore granite, Molela clay work, Thewa art work. केवल एक, दो और तीन, केवल एक, तीन और चार, केवल तीन और चार, उपयुक्त सभी। Which of the following has got geographical indication, यानी सरल सी भाषा में समझ लेना जीआई टैग। बताओ किसके बारे में पूछा जा रहा है GI tag? Makrana marble, Makrana marble, Jalori granite, आपके Molela clay work, Thewa art work, इनमें से किसे प्राप्त हुआ है? फटाफट बताओ भाई।
सर भवाई डांस के बारे में, भवाई डांस बता दिया ना भाई, इससे पहले आया था ना भवाई डांस अंकित भाई, भवाई डांस पहले भी आ चुका है। फटाफट से इसका उत्तर आना चाहिए, इतना समय तो लगना ही नहीं है, इतना तो केवल लगना ही नहीं है। तो देखते हैं कौन कौन, मकराना मार्बल, आपके जालोर ग्रेनाइट, मोलेला क्ले वर्क और थेवा आर्ट। अब इस प्रकार के प्रश्नों में अगर आप कॉमन सेंस भी लगाते हो ना तो भी प्रश्न को आप सही कर सकते हो। जीआई टैग के बारे में पूछ रहा है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। तो देखो मकराना मार्बल को तो मिला हुआ था, ये तो हमें पता, और थेवा कला को भी तो मिला हुआ था। इसका अर्थ एक और चार तो ऑप्शन में मिलेगा ही मिलेगा। एक और चार कौन से में मिल रहा है, या तो इसमें मिल रहा है या उपयुक्त सभी में आएगा। मोलेला क्ले वर्क जालोर ग्रेनाइट को नहीं मिला है, मोलेला क्ले वर्क को मिला है। तो एक तीन और चार, एक तीन और चार जिसमें भी दिख रहा है आपको ऑप्शन बी में, तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। Option B is the correct answer of following a question. बिल्कुल एक तीन चार, एक तीन चार। ओके, अगला प्रश्न देखो। थमणियों, आड़, हालरा, चंपाकली आदि स्त्रियों, थमणियों नहीं धमणियों है ये भाई, धामणियों या धमणियों, चंपाकली आदि स्त्रियों द्वारा किस अंग में पहना जाता है? कंठ, बाजू, कान, मस्तक। At which parts of the womens are Damaniya, add Halra, Champakali is worn by woman. बताइए कहां पर पहनती है महिलाएं? कोई मकराना से है क्या? तिहत्तर बीज राइट आंसर, बिल्कुल बी बी बी, अच्छा बी, हम्म बी बी, सेवंथ में ए, सेवंथ में ए। सर बाडोली कहाँ है? अरे भाई बाडोली के शिव मंदिर। देखो कई विद्यार्थी कंफ्यूज में रह जाते हैं। चलो इसका तो मुझे पता है अधिकांश सही बता देंगे, लेकिन एक कब का कमेंट आ रहा सर बाडोली कहाँ है? बाडोली देखो बाडोली एक उदयपुर में भी है, ध्यान रखना, जहां पर महाराणा प्रताप के, महाराणा प्रताप की क्या बनी हुई है? छतरी बनी हुई है। महाराणा प्रताप की बताओ क्या बनी हुई है? छतरी बनी हुई है। ये आपको ध्यान रखना है, आठ खंभों की छतरी। क्योंकि एक विद्यार्थी कह रहा है सर बाडोली तो उदयपुर में है ना, आपने कोटा बताया है। अरे ये बाडोली भी जो मैंने कोटा बताया ये प्रॉपरली कोटा में है नहीं, कोटा से आगे थोड़ा सा रावत भाटा चित्तौड़गढ़ के जिले में पड़ता है। लेकिन जब परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था तब ये बाडोली के शिव मंदिर पूछा गया था, तो ध्यान रखना बाडोली के शिव मंदिर कोटा चित्तौड़ की सीमा पर है, तो ये भी अपने को ध्यान रखना। बाडोली एक उदयपुर में भी है, एक कोटा में भी है। कब का कमेंट आ रहा है, चलो ये तो सबको पता ही होगा, कंटों पर पहना जाने वाला आभूषण है चंपाकली। ए उत्तर जिन्होंने बताया है उन सब का सही और सटीक उत्तर है।
हाँ अच्छा, महाराणा प्रताप की छतरी बाडोली उदयपुर में, बिल्कुल सही है, बाडोली उदयपुर में है ना महाराणा प्रताप की छतरी। एक बाडोली रावत भाटा के पास में पड़ती है कोटा की सीमा पर, लेकिन परीक्षा में ये प्रश्न पूछा गया तब कोटा ही बताया था, शिव का मंदिर कहां पर था, कोटा बाडोली में, तो अपने को उस पर ज्यादा चिंतित होना नहीं है। 1818 ईस्वी की कंपनी की ओर से राजपूत राज्य पर संधि करने वाला अधिकारी कौन था? ये अभी लाइब्रेरियन ग्रेड 3 में भी पूछा गया था, लाइब्रेरियन ग्रेड 3 में भी पूछा गया था। प्रश्न क्या पूछा, ध्यानपूर्वक पढ़ना और उसके पश्चात ही उत्तर देना। 1818 ईस्वी कंपनी की ओर से राजपूत राज्यों से संधि करने वाला अधिकारी कौन था? चार्ल्स विल्सन, चार्ल्स मेटकॉफ, इसके अलावा चार्ल्स गुरिये और चार्ल्स हेक्टर। चार्ल्स हेक्टर, फटाफट से बताओ भाई। In 1880 AD the officer who made treaties with the Rajput states on behalf of the company was, बताइएगा कंपनी की तरफ से नियुक्त अंग्रेज अधिकारी कौन था? 1817-18 की संधियां है। देखो इस आश्रित पार्थक्य की संधियां बहुत महत्वपूर्ण संधियां हैं भाई, इसकी दो तीन बातें मैं बता ही देता हूं साथ के साथ। आश्रित पार्थक्य की संधि, आश्रित पार्थक्य की संधि जो है ये 1817 में प्रारंभ हुई थी, 1818 में सर्वाधिक हुई थी और अंतिम संधि 1823 में हुई थी। इस संधि के जनक, इस संधि के जनक पूछे तो लॉर्ड हेस्टिंग्स माने जाते हैं। लॉर्ड हेस्टिंग्स इसके बताओ क्या माने जाते हैं, जनक। और राजस्थान के राजाओं के साथ इस संधि को हस्ताक्षर करने वाला कौन था? हम्म, सर ग्राम सेवक वैकेंसी में भी आरएस का कोर्स आता ना, बिल्कुल लगभग प्री में तो सेम ही रहेगा, अभी तो आया नहीं है, आने के बाद और स्पष्ट हो जाएगा, लगभग वही रहता है भाई। सर पटवार के लिए अंतिम समय में तैयारी अच्छे से कैसे करें, अच्छे से सब अध्याय करें, जो पढ़ाया है उनको बार बार पढ़े, एक ही चीज को बार बार पढ़े, हाँ, और प्रैक्टिस ज्यादा करे, अब प्रैक्टिस ज्यादा करे। ए बी सी ए बता रहे हैं तो यहां पर तो बी उत्तर जिन्होंने भी बताया है उनका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है Charles Metcalfe. B is the correct answer of Charles Metcalfe. फिर बता रहा हूं, आश्रित पार्थक्य की संधियों के जनक है लॉर्ड हेस्टिंग्स। ये संधि 1817 ईस्वी में प्रारंभ हुई थी। राजस्थान में सबसे पहले इस संधि पर हस्ताक्षर किए थे करौली के शासक हरबख्शपाल सिंह ने। इस संधि को राजस्थान में सबसे पहली बार विस्तृत रूप से अंग्रेजों के साथ किया था कोटा रियासत ने। 1818 में राजस्थान की सर्वाधिक रियासतों ने ईआईसी के साथ संधियां की थी। राजस्थान की अंतिम संधि 1823 में सिरोही के शासक शिव सिंह ने की थी। ये चारों बातें ध्यान रखना, जनक थे हेस्टिंग्स और इस संधि पर राजस्थान के राजाओं के साथ हस्ताक्षर करने वाले अंग्रेज अधिकारी का नाम चार्ल्स मेटकॉफ। हालांकि जो लास्ट वाली उस वागड़ वाली रियासतें थी उन पर एक अंग्रेज, अलग अंग्रेज अधिकारी आया था, लेकिन ज्यादातर पर मेटकॉफ ही था। यह भी आपको याद रखना है। डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ वाले उस बेल्ट पर अंग्र-, अलग अंग्रेज अधिकारी आया था। ठीक है, अगला बिंदु, गांधी जी ने ड्राइज में डबल डिस्टिल्ड की संज्ञा किसे दी है? बेंगू किसान आंदोलन, नीमूचना हत्याकांड, जाट किसान आंदोलन, डाबड़ा कांड। What did Gandhi ji termed as dryism distilled, dryism में डबल डिस्टिल्ड या डबल ड्राइज में डिस्टिल्ड, दोहरी डायर साई। हिंदी में आप क्या बोल सकते हो रे? अंग्रेजी ज्यादा समझ में नहीं आए तो आपने अटे मारवाड़ी में लिख देवा, हिंदी में लिख देवा, दोहरी डायर साई। महात्मा गांधी जी कौन सी घटना ने कहा कि आ तो दोहरी डायर सही है? इरो अर्थ यो है कि यूं पहली तो जनरल डायर जलियांवाले बाग माइन गोलियां बरसाई और बी बाचे भी, बी पाछे भी ओ अटे गोलीबारी हुई है, या तो बी डायर वाली घटना री पुनरावर्ती है, यानी डबल ड्राइज में डिस्टिल्ड दोहरी डायर साई की संज्ञा किसे दी थी? बेंगू किसान आंदोलन के दौरान नहीं। बेंगू किसान आंदोलन में तो ध्यान रखना गोविंदपुरा कांड हुआ था, याद है क्या गोविंदपुरा कांड? तेरह जुलाई, थर्टीन जुलाई 1923 एडी, तेरह जुलाई 1923 ईस्वी को गोविंदपुरा मेनाल भीलवाड़ा में किसानों की सभा के ऊपर अंग्रेज अधिकारी ट्रेंच के द्वारा गोलीबारी की जाती है, जहां पर रूपाजी धाकड़ और कृपाजी धाकड़ वीर गति को प्राप्त हुए थे। ये तो नहीं है। नीमूचना कांड is the correct answer. Fourteen मई, चौदह मई 1925, नीमूचना, बानसूर तहसील, जिला अलवर। अलवर में किसानों की एक सभा और इस सभा के ऊपर छज्जू सिंह के द्वारा गोलीबारी की गई थी। छज्जू सिंह जिन्हें बाद में राजस्थान का जनरल डायर भी कहा गया, इसमें सैकड़ों किसानों की मृत्यु होती है, सैकड़ों किसान शहादत को प्राप्त करते हैं। नीमूचना कांड जिसे महात्मा गांधी ने अपने समाचार पत्र यंग इंडिया में डबल ड्राइज में डिस्टिल की संज्ञा दी थी, रियासती समाचार पत्र जो कि सुमनेश जोशी के द्वारा प्रकाशित होता था, उसमें इस घटना को जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा गया है। ध्यान रखना, छोटी सी गलती यहां पर हो जाती है। जलियांवाले बाग से भी विभित्स यानी उससे भी बढ़कर किस घटनाक्रम को महात्मा गांधी ने अपने यंग इंडिया में कहा, तो वो तो है आपके बिजोलिया में, यंग इंडिया में नीमूचना से भी ज्यादा बदतर इसको बताया था। लेकिन किसको जलियांवाले बाग, राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा, तो वो कहा था डबल ड्राइज में डिस्टिल्ड आपके रियासती समाचार पत्र में सुमनेश जोशी ने नीमूचना कांड को जलियांवाले बाग कांड की क्या दी थी, संज्ञा दी थी। ये आपका सही उत्तर होगा। डाबड़ा कांड राजस्थान में किसान आंदोलन के दौरान राजस्थान में किसान आंदोलन के दौरान घटित अंतिम घटनाक्रम, राजस्थान में किसान आंदोलन के दौरान घटित अंतिम घटनाक्रम ये कौन सा था? डाबड़ा कांड था। कब घटित हुआ था? ये हुआ था आपके 13 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस। 13 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस डाबड़ा एक गांव पड़ता है डीडवाना नागौर में। डाबड़ा एक गांव पड़ता है डीडवाना नागौर में, ध्यान रखना। वहां पर जयनारायण व्यास, मथुरादास माथुर, बलदेवराम मिर्धा, कई दिग्गज नेता वहां पर एकत्रित हो रखे थे और वहां पर गोलीबारी हुई थी, जहां पर रुगाराम और चुन्नीलाल जैसे नेता शहीद हुए थे, जिन्हें राजस्थान में किसान आंदोलनों का अंतिम शहीद भी कहते हैं। वो पूरे राजस्थान में जितने भी किसानों के ऊपर गोलीबारियों के कांड हुए थे, उनमें से अंतिम घटनाक्रम, किसान आंदोलनों की अंतिम घटना कौन सी मानी जाती है? डाबड़ा कांड मानी जाती है। ये आपका यहां पर विकल्प क्रमांक बी जो होगा बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। नेक्स्ट, दो मुंहे का चूल्हा, विभिन्न प्रकार के बर्तनों के साथ सीलबट्टा वे पेन निम्नलिखित में से किस स्थल से खुदाई में मिले हैं? Kalibangan, Bagor, Ahar, Ganeshwar. Silbatta and pan with two mouth stove and different types of utensils have been excavated from which of the following sites? दो मुंहे का चूल्हा, विभिन्न प्रकार के बर्तनों के साथ सीलबट्टा वे पेन निम्नलिखित में से किस स्थल से खुदाई में प्राप्त हुए हैं? फटाफट से इन प्रश्न रो उत्तर बता दो भाई, यहां पर आपका उत्तर क्या होगा? सीधा सा प्रश्न है, सीधा सा प्रश्न है, हाँ सीधा सा प्रश्न होना चाहिए। कालीबंगा, बागोर, गणेश्वर। देखते हैं आहाड़, आहाड़ कालीबंगा से, कालीबंगा से, हाँ इसमें भी अभी कई विद्यार्थी कंफ्यूजन की स्थिति में। कालीबंगा, आहाड़, अरे भाई कालीबंगा से नहीं मिला, कितनी बार बताऊं, कालीबंगा से सील बट्टा प्राप्त नहीं हुआ है। कालीबंगा यहां से भूकंप के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, काष्ठ से बनी नालियां, लकड़ी से बनी नालियों के साक्ष्य भी यहीं से प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा शल्य चिकित्सा की जानकारी, एक साथ दोहरी फसल के प्रमाण, भूकंप के साक्ष्य, जुते हुए खेत के प्रमाण, हाइड्रोस्प्लीज रोग की जानकारी, ये सारी यहां से प्राप्त हुई है। बागोर पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य, गणेश्वर बाण अपने गणेश्वर में बस्ती को बचाने के लिए बांधों के निर्माण की जानकारी, बाण गरे फार से कुलाड़े जो निन्यानवे प्रतिशत तांबे से निर्मित थे, मछली पकड़ने का कांटा, ये यहां से आपको आहाड़, आहाड़ पुरातात्विक स्थल से ये प्राप्त होता है। लेपिस लाजुली जो सामग्री थी वो भी यहीं से प्राप्त होती है, आहाड़ उदयपुर में है।
नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कालीबंगा संबंधित कौन सा कथन सत्य है? कालीबंगा सभ्यता सरस्वती या द्वेष नदी के तट पर बसी थी। इसका कालक्रम 2400 से 2250 ईसा पूर्व का है। यहां से जुते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं। यहां से पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। Which of the following statement regarding Kalibangan is not true? कौन सा कथन सत्य है? नॉट ट्रू नहीं, यहां पर कौन सा कथन ट्रू है? नॉट ट्रू नहीं है, यहां पर कौन सा कथन है सत्य है? फटाफट से कौन सा कथन सत्य है या कौन सा कथन यहां से असत्य है? यहां पर असत्य कथन होना चाहिए। यहां पर कथन बताओ कौन सा कर लेना है सत्य के स्थान पर, कौन सा कथन आपका असत्य कथन है? फटाफट से बताइए कौन सा कथन असत्य कथन है। सत्य नहीं असत्य पूछा जा रहा है भाई। Which of the following statement regarding Kalibangan is true statement? Kalibangan civilization was settled on the banks of Saraswati या Drishadvati rivers. Its time period is 24, 2400 से 2200 ईसा पूर्वी। और जुते हुए खेत के कौन सा कथन असत्य है भाई? असत्य पूछा है। हाँ, डी सही नहीं है, बहुत बढ़िया। देखो डी सही नहीं है, यहां पर असत्य कथन पूछा भाई, सत्य के स्थान पर कौन सा कथन असत्य है ये आपको पहचान करना है। तो बी देखो यहां पर कालीबंगा सरस्वती या द्वेषवती नदी के तट पर स्थित है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट है, यहां से जुते हुए खेत के प्रमाण मिले, ये भी ठीक है, यहां से जुते हुए खेत के क्या मिले हैं साक्षी। अब बी और डी, हालांकि दोनों ही गलत है, बी भी गलत है। कालीबंगा का जो कालक्रम माना जाता वो 2350 ईसा पूर्व से 1750 के आसपास माना जाता है, लेकिन ये कालक्रम भी कोई गलत नहीं है। 24 से 2200 यानी 2300 से 1750 से मिलता जुलता है भाई, 2400 बोल दो चाहे 2350, लगभग मिलता जुलता है। कार्बन 14, कार्बन डेंटिंग पद्धति जो होती है पुरातात्विक स्थल के कालक्रम को खोज करने के लिए, उसके अनुसार 20 30 50 साल का कालक्रम लगभग ऊपर नीचे चलता रहता है। तो यह भी पूर्ण सत्य नहीं है, आंशिक सत्य है, लेकिन पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य ये तो पूर्ण रूप से गलत है। ये तो बागोर से मिले हैं, बागोर आपका हो जाएगा भीलवाड़ा में। विकल्प क्रमांक जो डी होगा वो आपका बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। D is the correct answer of following a question. Next question on the screen, Rajasthan में भागवत धर्म के प्राचीनतम साक्ष्य कौन सा अभिलेख प्रस्तुत करता है? बिजोलिया अभिलेख, गोसुंडी अभिलेख, हस्तिकुंड अभिलेख, कीर्ति स्तंभ अभिलेख।
Which inscription presents the oldest evidence of Bhagavat religion in Rajasthan, यानी भागवत संप्रदाय के साक्ष्य प्रस्तुत करने वाले, एविडेंस प्रस्तुत करने वाला सबसे पुराना शिलालेख आपका कौन सा था? Inscription of present the oldest evidence of Bhagavat religion in Rajasthan. बताइएगा, बिजोलिया अभिलेख, घोसुंडी अभिलेख, हस्तिकुंड अभिलेख या कीर्ति स्तंभ अभिलेख। कौन कौन इसमें सही बता रहा है? बी बता रहे हैं, बहुत ही बढ़िया, घोसुंडी का अभिलेख। जिन्होंने भी घोसुंडी का शिलालेख बताया है उन सब का बिल्कुल सही और सटीक उत्तर है। अरे भाई घोसुंडी का शिलालेख कहां पर है रे? घोसुंडी का शिलालेख है आपके चित्तौड़गढ़ में। घोसुंडी का शिलालेख बताओ कहां पर है? चित्तौड़गढ़ में। ये आपका सही और सटीक उत्तर होगा। भागवत संप्रदाय के बारे में राजस्थान का सबसे ओल्डेस्ट, ओल्डेस्ट एविडेंस अगर कोई सा है तो वो है आपका घोसुंडी का शिलालेख। बिजोलिया ये तो चौहानों के बारे में, चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताने के बारे में, भूमि दान यानी डोली भूमि की जानकारी और कुछ शहरों के परिवर्तित नाम, जालोर का जबालीपुर, जालोर भीनमाल का श्रीमाल, इसके अलावा नागौर का अहिछत्रपुर, सांबर का सपाद लक्ष्य, ऐसे कई नाम, दिल्ली का दिल्ली का, नागदा का नागदरे, ऐसे नाम बताने वाला है बिजोलिया, ऑप्शन बी। और आज रो अंतिम प्रश्न, आज रो अंतिम प्रश्न, बड़ा बुजुर्ग केवता कि अंत भलो तो सब भला, अंत भलो तो सबे भलो। तो लास्ट प्रश्न रो जो जो भाई बहन सही उत्तर देवेला बारे समझो आज री पूरी क्लास बड़ी शानदार रिवी। तो फटाफट से आज रे लास्ट प्रश्न रो जवाब देनो है और लास्ट प्रश्न रे जवाब देवणु पहली कमेंट करने यो भी बता दीजियो कि आपने आज रो सेशन किस्योक लाग्यो, कितो समझ में आयो। तो फटाफट से पहले अंतिम प्रश्न रो जवाब दे दो, उन बाद में आगे री बातें आगे करा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ये सही थे आपका, हाँ जयदेव हरि विजय, ये प्रश्न पूछा गया लेकिन उसमें विकल्प चेंज थे। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? Which of the following is not correctly matched, protect king and एक तरफ कंपोजिशन, यानी विकल्प चेंज। ऐसा प्रश्न दो तो आ चुके हैं पहले भी। मानसिंह नाथ चरित्र, जयनायक पृथ्वीराज विजय, अनूप सिंह हरिकेली, जयदेव हरि विजय। बताओ कौन सा सुमेलित नहीं है? फटाफट से बताओ भाई, हाँ फटाफट से बताओ भाई। बी बी हम्म, बी बी अनूप विलास, अनूप प्रबंध, ये है अनूप सिंह के। ठीक है, आपका मैं देख पा रहा हूं अधिकांश ने इसका उत्तर बी, अधिकांश ने इसका उत्तर जो है सी बताया है। बिल्कुल देखो भाई, मान सिंह नाथ चरित्र बिल्कुल सही है। जयानक भट्ट पृथ्वीराज विजय, पृथ्वीराज चौहान, चार बांस चौबीस गज अष्ट अंगुल है प्रमाण, ता ऊपर बैठो सुल्तान मत चुके रे चौहान। तो ये जयनायक भट्ट ने लिखा था पृथ्वीराज विजय, ये भी है। हरिकेली, हरिकेली संस्कृत भाषा का एक नाटक है। हरिकेली ये संस्कृत भाषा का एक बताओ क्या है, नाटक है, जो कि किसने लिखा था भाई, विग्रहराज चतुर्थ ने लिखा था। जो कि किसने लिखा था, विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा ये हरिकेली नाटक लिखा गया था। ऑप्शन आप सी जो है बिल्कुल सही और सटीक उत्तर होगा। ये कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है, तो सी आपका सुमेलित नहीं है। ये थे भाई राजस्थान इतिहास कला संस्कृति से कुछ संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। कुछ बचे हुए महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों पर अपन चर्चा करेंगे अपनी अगली क्लास में। आशा करता हूं कि यहां तक की दी गई सारी की सारी जानकारी आप सबको अच्छे से क्लियर हुई होगी, सारी जानकारी अच्छे से समझ में आई होगी। फिर मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी प्यारे साथियों का जो है प्यार भरा नमस्कार, सादर वंदे, राम राम।